और भाई माय चैंपियंस, क्या हाल चाल everybody? Very very warm welcome to the session. And आज हमने पढ़ना है relation and functions का लेक्चर वन, जिसमें कि रिलेशन पढ़ा जाएगा। आपने इलेवेंथ में थोड़ा बहुत रिलेशन पढ़ा है, उसका एक्सटेंशन होगा। एंड फंक्शन का क्लासिफिकेशन पढ़ा जाएगा, टाइप्स ऑफ फंक्शन, जो कि इलेवेंथ में आप थोड़ा बहुत तो पढ़ते हैं, वही one one function, many one function, onto into, थोड़ा बहुत पढ़ते हैं, उसका थोड़ा सा एक लेवल आगे जाएंगे, राइट। और उसके बाद फिर फंक्शन का अगले पार्ट शुरू होंगे नेक्स्ट सेशन में, जो कि कह सकते हो कि ट्वेल्थ का प्रॉपर फंक्शन, जो कि composition of function and inverse of function है, right. Normally classification of function जो है इलेवेंथ में शुरू हो जाता है, बट इसकी बहुत सारी वैरायटी कवर नहीं होती, क्योंकि तब तक हमारे पास टूल ज्यादा नहीं होते। नो डाउट टूल अभी तक भी हमारे पास बहुत ज्यादा नहीं है, बट कुछ और आ गए हैं इन कंपैरिजन टू इलेवेंथ, तो थोड़ा सा यहां भी कवर होगा, राइट। चलो that's all, शुरू करते हैं। इंट्रोडक्शन होगी। अच्छा हाँ, एक बात सबको बता दूं यार कि आज शाम को ना, आ, रात को आठ बजे आपके जो कैप्टन है एक सेशन लेके आ रहे हैं, पढ़कर क्या होगा, इसे जरूर देखना, क्योंकि आजकल थोड़ा एनवायरनमेंट अजीब सा हो गया कि भाई हम भी पैसिव हो जाते हैं कि यार पढ़ने का मन नहीं कर रहा, क्या करूं, क्या हो जाएगा। तो captain has planned a session जहां पे वो आपको कुछ डिफरेंट एंगल्स दिखाएंगे चीजों के, और शायद आपको कुछ टाइम के लिए एक सही डायरेक्शन मिल जाएगी। तो इसको जरूर देखना, रात को आठ बजे है, ठीक है। और आज मेरी स्क्रीन में कुछ तो इशू आ गया, बार बार ब्लैंक हो रही है, let us hope कि सेशन में दिक्कत ना आए, ठीक है। तो चलो भाई इसी के साथ सेशन शुरू किया जाए। पटाख, और यहां से पटाख, और मैंने कहा इधर आके भी हम कर देंगे पटाख। लो भैया हो गया सेशन शुरू। संडे टेस्ट के बारे में बता दो। यस ऑफ कोर्स, इस संडे आपका पहला सीबीटी मोड का टेस्ट हो रहा है। आपको कुछ नहीं करना, एक तो तैयारी करनी है, <laughs> ठीक है। दूसरा, सिंपल वेदांतु पे आपका लॉगिन आईडी होना चाहिए। सिंपल वेदांतु पे जाके अपना अकाउंट क्रिएट कर लो, that is free of cost. Simple sign up जैसे करते ना वो, बस। उसके बाद दोपहर को दो बजे, संडे को दो बजे टेलीग्राम ग्रुप पे लिंक आ जाएगा टेस्ट का, जिसे कि आपने टू थर्टी क्लिक करना है। क्लिक करते ही एक सीबीटी मोड में टेस्ट आ जाएगा और आपने उसको अटेम्प्ट कर देना है, एज सिंपल एज that. और उसका रिजल्ट ट्यूसडे को आप ही के अकाउंट में आपको दिखना शुरू हो जाएगा। ट्यूसडे को आपको उसका रिजल्ट भी आपके अकाउंट में ही दिख जाएगा, ठीक है जी। Can I attend, can eleventh attend? Ganesh, uh, ज्यादा काम नहीं, इलेवेंथ के बच्चों का ज्यादा उतना लिंक नहीं बनेगा क्योंकि रिलेशन का पार्ट भी यहाँ पे ट्वेल्थ वाला है और ये classification of function भी इलेवेंथ के थोड़े आगे की है, तो इलेवेंथ वालों को बहुत ज्यादा फायदा इसमें नहीं होगा अभी, ठीक है।
ओके, तो और सिलेबस आपको पता है, matrices determinant in maths, solution and chemical kinetics in chemistry. Physics अभी नहीं डाल रहे, you know very well क्यों नहीं डाल रहे। सो दो घंटे का टेस्ट होगा, टू थर्टी टू फोर थर्टी, ठीक है। चलो अब शुरू करते हैं आज का सेशन। टन टन टंग। लो भैया, अगर नए बच्चों तो सब्सक्राइब कर लो फटाफट। मैं फिर से बता दूं, यहाँ पे आपकी रेगुलर तैयारी चल रही है। मैं मानता हूं आजकल कोरोना के टाइम में थोड़ा बहुत सेशन का शेड्यूल ऊपर नीचे हो रहा है, but we all need to understand कि थोड़ा टाइम ऐसा है कि कभी किसी की हेल्थ खराब, कभी किसी की हेल्थ खराब, कभी स्टूडियो में प्रॉब्लम आ जाता है, तो वो कुछ टाइम के लिए you need to adjust, but overall during no year things will be sorted very nicely, tension नहीं लेनी, ठीक है। एंड सब्सक्रिप्शन के बारे में बता दूं, जहां मर्जी पढ़ो पर जरूर पढ़ो, ढीले मत बैठो। इस टाइम में इनडिसिसिव बिल्कुल नहीं रहना। Do join coaching. अगर आप ऑनलाइन प्लान कर रहे हो तो nothing better than Vedantu, that you know very well, then why are you waiting. मतलब कि एक टाइम आएगा भगवान ब्रह्मा आएंगे, बेटा ज्वाइन कर लो, ऐसा नहीं होने वाला। Okay, so you just think कि आपको पूरा यूट्यूब पढ़ना है या पूरा सब्सक्रिप्शन पढ़ना है या हाइब्रिड बनाना है। मेरी प्रेफरेंस आपको पता है, it's a hybrid which I always suggest. आप एक कोचिंग लीजिए, साथ में यूट्यूब से हाइब्रिड बनाइए और दोनों का बेस्ट लेके अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू करिए। दोनों को एक हाइब्रिड मोड में चलाना है आपको, दोनों के अपने अपने फायदे हैं, राइट। एंड ऑफ कोर्स इसके सारे फायदे जो है वेदांतु सब्सक्रिप्शन के मैं सेशन के एंड पे आपको पूरा इलेबोरेट करता हूं, you know that. तो सेशन के एंड पे मैं पूरा बताऊंगा कि इन सब का मीनिंग क्या क्या है। ये जो सबसे अच्छी चीज लगती है मेरे को टू टीचर मॉडल, वो क्या चीज है, और सेशन के एंड पे मैं आपको इसका एक लाइव सेशन भी दिखाऊंगा कि कैसा दिखता है। नटशेल में बात यह है कि अपनी तैयारी में कोई कंप्रोमाइज नहीं करना है। फाइनेंशियल प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है, यूट्यूब पे ऑलमोस्ट सब कुछ मिल जाता है, टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी। थोड़ा बहुत टेक्स्ट बुक आपको अलग से लेना पड़ सकता है, बट पढ़ाने के मामले में, रेगुलर असाइनमेंट के मामले में यूट्यूब पे आज की डेट में सब मिलता है, अच्छी क्वालिटी का मिलता है। हाँ, टेक्स्ट बुक आपको अलग से सॉल्व करने चाहिए, वो जरूर है, राइट। सब्सक्रिप्शन में भी सब अच्छा होता है, कंटेंट थोड़ा और अच्छा मिल जाता है, मतलब बुकलेट थोड़ा मिल जाती है साथ में आपको। सो पॉइंट is कि ये आपने डिसाइड करना है what nature या आपका कितना प्रेपरेशन का तरीका कैसा है, राइट। बट यस, कोई कंप्रोमाइज मत करना, आपका ट्वेल्थ बहुत ही सेंसिटिव रहता है। ओके, सो इस पे सेशन के एंड पे बात करेंगे हम। ये आपको पता है कूपन कोड होता है, ये भी सेशन के एंड पे। अभी हम सेशन शुरू करते हैं, ओके। और yes yes VP Rakshan, yes of course. And एक बात बस मुझे चैट में बता दो कि हाँ, वी विल मेक डिसीजन. अगर अब तक डिसीजन नहीं लिए तो डिसीजन ले लोगे कि हमें कैसे पढ़ना है, कहाँ पढ़ना है। लेट मत करना, I don't want you to delay, that is my only concern. बहुत बच्चे ना डिले कर देते हैं सोचते सोचते, और उस चक्कर में फिर नैया पार नहीं होती, रास्ते में अटक जाते हो। सो डिले मत करना, डिसीजन लेके एक साइड पे लग के तैयारी शुरू कर दो।
शाबाश। Hashtag B L O P of course Vedantu learning over part. तुम्हें कोई भी दिक्कत होगी तुम उसे क्लैरिफाई कर सकते हो through comments as well, but yes पढ़ाई पे लगे रहो। आ, गला थोड़ा नो डाउट मेरा फिर से बैठना शुरू हो रहा है, देखते हैं अभी, I hope कि ठीक हो जाएगा। लो भैया आ जाओ। सो, शुरू करते हैं आज का सेशन। सबसे पहले रिलेशन एंड फंक्शन बात करें। रिलेशन मैं पहले आपको एक ब्रीफ सा व्यू दे दूं आज हम कैसे पढ़ने वाले हैं, क्या क्या चीजें आने वाली हैं। रिलेशन की बात करें अगर तो सबसे पहले एक ब्रीफ सा रिवीजन होगा कि आपने जो इलेवेंथ में रिलेशन पढ़ा था वो क्या था। एक ब्रीफ सा revision, although definition is very simple, types are very simple, but yes brief सा रिवीजन हम करेंगे क्योंकि आता तो होता है, पर अगर हल्का सा रिकॉल मिल जाए ना तो आप एकदम फ्रेश दिमाग में ताजा ताजा आ जाता है कि हाँ ये था। तो एक ब्रीफ रिकॉल करेंगे and then majorly major part जो रिलेशन का है वो है टाइप्स ऑफ रिलेशन, जो कि इलेवेंथ में थोड़ा सा कवर होता है बट ट्वेल्थ में बहुत ज्यादा डिटेल में आता है। तो ये दो चीजें हम रिलेशन में पढ़ने वाले हैं। फंक्शन की बात करें अगर तो majorly again a brief revision होगा, just to bring you in touch with the definition of function. Function क्या था, उसके टाइप क्या थे, वन वन मैनी वन, क्या चीजें थी, एक ब्रीफ रिवीजन होगा जहां से आप टच में आ जाएंगे कि हाँ हमने ये इलेवेंथ में पढ़ा था हमने। और उसके बाद फिर आप क्लासिफिकेशन ऑफ फंक्शन यानी कि टाइप्स को डिटेल में पढ़ेंगे। डिटेल मतलब अच्छे एग्जाम्पल करेंगे, थोड़े टफ एग्जाम्पल करेंगे, जितना वैरायटी आपको करना है वो करेंगे। और यहीं पे जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, आई विल गाइड यू कि फंक्शन को कैसे पढ़ना है। रीजन बीइंग फंक्शन एक बड़ा ही अजीब टॉपिक है, पढ़ना है। बहुत बच्चों को फंक्शन का ना थोड़ा पैटर्न समझ नहीं आता, पढ़ना कैसे है, क्योंकि फंक्शन ना टूटता बहुत है। थोड़ा इलेवेंथ में आता है, थोड़ा ट्वेल्थ में आता है, ट्वेल्थ में भी थोड़ा बिगिनिंग में आता है, थोड़ा मिड में आता है। तो फंक्शन को पढ़ना कैसे है वो मैं यहां पे बताऊंगा। दिस इज व्हाट आज ये होने वाला है, ठीक है जी। तो चलो इसी के साथ सबसे पहले रिलेशन। रिलेशन सबको मीनिंग याद है कि एक कार्टेशियन प्रोडक्ट नाम की चीज होती थी और उसके सबसेट को रिलेशन कहते थे। फटाफट बता दो, एक छोटा सा एग्जांपल से मैं रिवाइज करा देता हूं। ये ए है, ये बी है, अगर इसका कार्टेशियन प्रोडक्ट लिखेंगे तो कुछ ऐसा बन जाएगा, one five one six two five two six three five three six. आ गया याद कुछ कार्टेशियन प्रोडक्ट? सर ये तो पहले ही याद था, कार्टेशियन प्रोडक्ट तो नहीं भूलता बच्चों को। और डेफिनेशन क्या थी? कोई भी सबसेट इसका, आप इसका अगर सबसेट लिखेंगे that will be called relation. तो इसका एक रैंडम सबसेट लिख रहा हूं मैं, रैंडम सबसेट वन फाइव टू सिक्स और थ्री फाइव, ये लिख लिया। ये एक सबसेट है इसका, इसको आर कह देते हैं, सबसेट।
R is a relation from A to B. Definition सबको याद, any subset of A cross B is a relation from A to B. That was basic definition. तो ऐसे आप बहुत सारे सबसेट लिख सकते हो, बहुत सारे सबसेट, वो सारे के सारे जो है relations होंगे। मुझे एक बात का जवाब दो, देखो तुमको एक बेसिक चीज याद है नहीं याद है। ये जो एक सेट है पूरा ए क्रॉस बी, इसमें टोटल कितने एलिमेंट हैं? One two three four five six, six elements हैं। मुझे बताओ इस सेट के कितने सबसेट होंगे? नंबर ऑफ सबसेट्स बताओ जरा, ऑफ ए क्रॉस बी। देखो हाँ, two power six, sir two power n formula होता है बिल्कुल। इस सेट में छह एलिमेंट हैं तो इसके number of subset two power six होंगे। एवरीबडी एग्रीज, इट मींस अगर मैं इसके सारे सबसेट लिखने बैठूंगा तो इतने सबसेट बनेंगे, यानी कि ए से बी पर मैं इतने रिलेशन डिफाइन कर सकता हूं। यस और नो, फटाफट बोल दो। Every subset is a relation और इतने सबसेट हैं तो मैं यहां पे ए क्रॉस बी पे इतने रिलेशन बना सकता हूं। तो कभी आपसे नंबर ऑफ रिलेशन पूछना, कुछ नहीं सोचना, बस यही कर देना है आपने। चलो इससे आपको एक ब्रीफ सा रिकॉल मिल गया, अब इसको शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बेटा डिस्क्रिप्शन ऑफ रिलेशन, कि रिलेशन लिखा, लिखा कैसे जाता है, फिर नंबर ऑफ रिलेशन, फिर इनवर्स ऑफ रिलेशन, फिर टाइप ऑफ रिलेशन, ये चीजें हम रिलेशन में पढ़ेंगे। आ जाओ डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन में पहले डेफिनेशन, कुछ नहीं, any subset of A cross B is defined as relation from A to B. अभी अभी देखा, इस चीज को दिमाग में डाल लो क्योंकि मैक्सिमम टाइम 99% ऑफ टाइम आप इससे डील करने वाले हो। Relation from A to A को शॉर्ट में रिलेशन ऑन ए कहा जाता है। Relation from A to A is also called relation on A. तो अगर कभी भी लिखा हो relation on A means it's a relation from A to A. अच्छा सर ठीक है, तीन तरह से इसको डिस्क्राइब करते थे, इलेवेंथ में याद है पढ़ा था आपने। सबसे पहला तरीका यार आप एलिमेंट लिख देते थे कि वन वन से रिलेट कर रहा है, टू थ्री से रिलेट कर रहा है, थ्री फाइव से रिलेट कर रहा है, शाबाश। दूसरा था set builder form. Set builder form में आपको फॉर्मूला लिख दिया जाता था कि इसमें ए कॉमा बी आएगा where B is two A minus one, जो भी उसका फॉर्मूला होगा, शाबाश। एंड लास्ट जो इसी का ही भाई है, फॉर्मूला ही लिखा जाता है पर वो ब्रैकेट नहीं लगाई जाती, ऐसे ही लिख देते हैं ए और बी आपस में आर से रिलेट होते हैं अगर ये कंडीशन वो फॉलो करते हैं। तो ये दोनों ऑलमोस्ट सेम सेम से तरीके हैं, बस हाँ लिखा जाता तो तरीका पता होना चाहिए। ये आपने इलेवेंथ में पढ़ा था, डिस्क्रिप्शन याद आ गया आपको, बिल्कुल सही कह रहे हो। आगे चलो, एक छोटा सा एग्जांपल कर लेते हैं। सब दिमाग में बता दो चैट में, सब फ्रेश हो रहा है ना जो आपने इलेवेंथ में पढ़ा था, एक ब्रीफ सा रिकॉल कर रहे हैं before we start with twelfth part. शाबाश, आ रहा है, यस यस यस, गुड। तो राइट रिलेशन ऑन ए, पहले तो इसका मतलब क्या है बेटा, ए से ए पर मैं वेन डायग्राम बना दूं, थोड़ा सा ज्यादा अच्छा विजुअलाइज हो जाएगा। लो थोड़ा स्क्रीन आज गड़बड़ा रहा है। ए से ए पर minus one, one, two, three, four, one, two, three, four, relation from A to A. शाबाश। तो जरा देखते हैं कौन सा एलिमेंट कहां जा रहा है। एक्स और वाई रिलेट होंगे अगर वाई जो है एक्स स्क्वायर के बराबर है, तो माइनस वन कहां जाएगा, माइनस वन के स्क्वायर पर। वन कहां जाएगा, वन के स्क्वायर पर। टू कहां जाएगा, टू के स्क्वायर पर। तो माइनस वन कॉमा वन इसमें आएगा, वन कॉमा वन इसमें आएगा, टू कॉमा फोर इस पे आएगा। जरा चैट में बताओ थ्री कॉमा नाइन आएगा? फटाफट बोलो, क्या थ्री कॉमा नाइन आएगा? नो सर, बिल्कुल, क्योंकि थ्री, अरे नाइन है ही नहीं यहां पे, तो यहां पे खत्म हो गया। ये आपका रिलेशन बन गया। तो बड़े आराम से विजुलाइज भी हो जाता है और ऐसे दिख भी जाता है, लिख भी देते हैं। शाबाश। तो इसके बाद अगर देखें ये यहां पे आ गया, क्यों आ गया मुझे भी नहीं पता। भाई तेरे को क्या याद आया था, हट यहां से, इधर आ जा, इधर अच्छा लगता है मेरे को ऐसे। चलो आगे देखो, नंबर ऑफ रिलेशन आपने खुद ही किया, अभी बिगिनिंग में तुम्ही ने जवाब दिया था। तो बेटा फटाफट फॉर्मूला क्या बन गया ये, अगर ए में नंबर ऑफ एलिमेंट पी है और बी में नंबर ऑफ एलिमेंट क्यू है, तो ए क्रॉस बी में कितने एलिमेंट्स होंगे सर, पी इंटू क्यू। और मुझे पता है ए क्रॉस बी के जितने भी सबसेट्स हैं वो सारे रिलेशन हैं। यहीं से मैं नंबर ऑफ सबसेट्स की अगर बात करूं ऑफ ए क्रॉस बी, भैया ए क्रॉस बी में इतने एलिमेंट है तो इसके कितने सबसेट होंगे, टू पावर पी क्यू। बिल्कुल। तो यहां से नंबर ऑफ रिलेशन निकालना भी बहुत आसान हो गया। ये सब चीजें आप इलेवेंथ में कर चुके हो, पहले बता दूं, ओके। ये पूरा रिकॉल हो रहा है, ये मत बोलना सर इलेवेंथ में किया था हमने, ये कर चुके हैं इलेवेंथ में, okay. So number of relation निकालना बहुत ही आसान होता है। अच्युत बेटा मैंने पहले जवाब दे दिया बिगिनिंग में इसका बेटा, A B find total number of relation from A to B, भैया बड़ा आसान है।
कितने हो जाएंगे? टू रेज टू पावर, इसमें कितने एलिमेंट्स हैं और इसमें कितने एलिमेंट हैं, तो टू पावर फोर, काम खत्म। इतने रिलेशन यहां बन सकते हैं सिक्सटीन, बिल्कुल शाबाश, ओ बहुत बढ़िया। तो मैंने कहा रिकॉल ऑलमोस्ट कंप्लीट सा हो ही गया है। This was all about relation जो आपने इलेवेंथ में पढ़ रखा था। अबाउट हमने दस बारह मिनट लिए होंगे शायद, we have recalled it. Okay, तो अब आते हैं नई डेफिनेशन पे। कई बच्चों ने इलेवेंथ में इसकी डेफिनेशन पढ़ ली होती, क्योंकि जस्ट अ डेफिनेशन है, कोई खास एक्सप्लोर नहीं किया जाता इसको, बट प्राइमरीली ये ट्वेल्थ में आता है, राइट। तो एग्जैक्टली आ जाओ, इनवर्स ऑफ अ रिलेशन, वो भी बहुत आसान है, उल्टा कर दो। मतलब देखो बेटा एक एग्जांपल ले रहा हूं, वन टू थ्री, आपने बी लिया फाइव सिक्स, मैं एक रिलेशन लिख रहा हूं, वन रिलेट हुआ फाइव से, टू रिलेट हुआ सिक्स से, थ्री रिलेट हुआ सिक्स से। ये मैंने एक रिलेशन लिखा है ए से बी पर, it's a relation from A to B, R from A to B. R inverse और कुछ नहीं होता, सिंपली उल्टे हो जाते हैं। पहले वन फाइव पे जा रहा था, फाइव वन पे जाएगा, टू सिक्स पे जा रहा था, अब सिक्स टू पे जाएगा, थ्री सिक्स पे जा रहा था, अब सिक्स थ्री पे जाएगा। एज सिंपल एज that. और क्या मुझे चैट में बताओ, क्या मुझे बताने की जरूरत है कि आर इनवर्स जो होगा वो बी से ए पे होगा। आर जो है वो ए के एलिमेंट को बी पे लेके जा रहा था, आर इनवर्स बी के एलिमेंट को ए पे लेके जाएगा। बिल्कुल clear. Nandini, next chapter is inverse trigonometry बेटा। रिलेशन फंक्शन के बाद अगला चैप्टर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री ही है। मुझे पता है बहुत बच्चों का दुखता रग होता है, दुखती रग होती है, don't worry, it will be taken care of. ठीक। Yes Khushi, I am from Punjab, Punjab में होशियारपुर एक सिटी है, I am from that. Anish no बेटा, नॉट मच। सो ये होता है इनवर्स का मीनिंग। मीनिंग पता लग गया, डेफिनेशन भी देख लो यार। आर इनवर्स में y कॉमा एक्स टाइप के एलिमेंट आएंगे वेयर x कॉमा y R में थे। तो अगर x y से रिलेट हो रहा था रिलेशन r में, तो r इनवर्स में ये उल्टा हो जाएगा, दैट्स ऑल। बट ऑब्वियस है, कोई दूर दरार की बात ही नहीं है। आर इनवर्स की जो इनपुट है वो आर की आउटपुट थी, आर इनवर्स की जो आउटपुट है वो आर की इनपुट थी। यस और no, tell me in the chat. बहुत ऑब्वियस है, उल्टे हो गए तो इसकी जो इनपुट थी वो इसकी आउटपुट हो गई, और इसकी जो आउटपुट थी वो इसकी इनपुट हो गई। तो बहुत ही सिंपल सा ही एक रिलेशन बन जाता है। बहुत बढ़िया, एग्जैक्टली, वेरी गुड चैतन्य, शाबाश।
आर इनवर्स में इक्का दुक्का सवाल देखेंगे, अगेन इनवर्स की कोई इज्जत नहीं है। इसके बाद शुरू होना है टाइप्स ऑफ रिलेशन, जिसकी की बहुत इज्जत है स्कूल में भी और कंपटीशन में। कंपटीशन में ऐसा नहीं कहूँगा बहुत बार आया है, पर जब आया है थोड़ा दिमाग लगता है। तो चलो फटाफट इसको खत्म करके फिर टाइप्स ऑफ रिलेशन पे आते हैं। ये भी पप्पी सा सवाल है, फाइंड द इनवर्स। किसका निकालना है भैया, ये दिया हुआ है। मैं यहां पे एक डायग्राम से पहले बना देता हूं। लो भैया, ये रहा ए, ये रहा बी, ए है 11, 12, 13 और बी है 8, 10, 12। तो चलो भैया लिखो मेरा रिलेशन। Y जो है x माइनस थ्री है, तो 11 कहां जाएगा, 8 पे जाएगा। 12 कहां जाएगा, 10, 12 कहां जाएगा, 12 माइनस थ्री नाइन, 12 तो कहीं जा ही नहीं पाएगा। डू यू एग्री? 11 तो 8 पे चला गया, 12 कहीं जा ही नहीं पाएगा। 12 माइनस कुछ है ही नहीं मेरे पास, 12 माइनस थ्री नाइन होता, 9 है ही नहीं। अच्छा 13 कहां जाएगा, 13 10 पे चला जाएगा। तो ये आ गया आपका रिलेशन। तो अब कोई आपसे पूछ रहा है भैया आर इनवर्स बता दो, क्या पड़ोसियों की मदद लेनी पड़ेगी? नहीं, उल्टा कर देंगे बस, eight comma eleven ten comma thirteen, काम हो गया खत्म। This is your answer. So inverse relation will never bother you, it is not going to bother you anyhow, tension ही नहीं लेनी। But when types of relation come, जो आपने 11th में बेसिक सी टाइप पढ़ी थी, empty relation, universal relation, identity relation, वो बहुत पप्पी पप्पी सी छोटी छोटी सी डेफिनेशन थी। बट अब जो 12th में आने वाली थोड़ी सी अच्छी भारी भरकम टाइप्स आने वाली हैं, और यहां पे आपको केयरफुल होना पड़ेगा। स्पेशली एक डेफिनेशन ऐसी आएगी जो मैक्सिमम बच्चों को कंफ्यूज करती है। अगर यहाँ पे कोई 12th के बच्चे ऐसे बैठे जो पास कर चुके हैं तो वो बता सकते हैं, एक डेफिनेशन होती है ट्रांजिटिव रिलेशन, बहुत बच्चों की बैंड बजती है उसमें। आज तुमको वो चीज ऐसे करवाऊंगा कि तुम्हारी बैंड कभी नहीं बजेगी। आ जाओ। सो टाइप्स ऑफ रिलेशन की अगर बात करें बेटा, ये पहले बेसिक सा टाइप तो आप 11th में पढ़ चुके हो। जितनी भी टाइप्स हैं दिमाग में रखना, जितनी भी टाइप्स हैं these are defined for relations on A. याद रखना, हम जितनी भी टाइप ऑफ रिलेशन पढ़ते हैं, जितने पढ़ने लगे हैं सारे के सारे, वो रिलेशन ऑन ए पे डिफाइंड होती हैं, relation from A to A. ऐसा क्यों, इसका कोई जवाब नहीं। These are definitions, I have told you many time, definitions are never to be challenged. So relations on A के लिए ही डिफाइंड है, तो बीच में इक्की दुक्की जगह आपको अगर कंफ्यूजन आएगा, इसको दिमाग में लाना, वो कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। चलो पहली डेफिनेशन एम्प्टी, यानी कि इस रिलेशन में कुछ नहीं है, किसी को किसी से प्यार नहीं हो रहा, कोई भी एलिमेंट किसी भी एलिमेंट से रिलेट ही नहीं कर रहा, एम्प्टी रिलेशन। एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ देख लो, बड़ा ही सिंपल सा एग्जांपल है भैया, वन टू थ्री से वन टू थ्री पे एक रिलेशन बनाया ए ए। मैं बोलता कुछ और हूं, लिखता कुछ और हूं, ये मेरी खासियत है। पड़क पड़क, मेरी जुबान और मेरे शब्द आपस में मेल नहीं खाते। चलो ये लो। अब y जो है थ्री एक्स प्लस टू है, क्या वन कहीं जा पाएगा? नहीं जा पाएगा। टू कहीं जा पाएगा? नहीं। थ्री कहीं जा पाएगा? नहीं। भैया किसी को किसी से प्यार मोहब्बत हो ही नहीं रही। So empty relation. Then comes universal relation. सबको सबसे ही प्यार हो गया, काम खत्म। यूनिवर्सल, सब कुछ आ गया, सब कुछ आ गया, यानी कि ए क्रॉस ए, पूरे का पूरा ए क्रॉस ए। हर एक बंदे को हर एक बंदे से प्यार है। सोचो कितनी हसीन दुनिया है ये, ठीक है। सो पूरे का पूरा A cross A is called universal relation. जैसे कि आप ये देख भी सकते हैं, ये वन फोर नाइन पे डिफाइन किया गया है और ये रिलेशन है x plus y greater than equal to two. आप कोई भी दो उठा लो, उनका sum greater than equal to two ही आएगा। तो हर एक दो एलिमेंट आपस में रिलेटेड हैं, टेंशन खत्म। अब तुम्हें थोड़ा ध्यान देना है। आइडेंटिटी रिलेशन आपने पढ़ा, ये इलेवेंथ में भी है, और यहां पे पर मैं थोड़ा सा इसको एक पॉइंट इसमें हाईलाइट करूंगा, उस पर ध्यान देना। डेफिनेशन को ध्यान से पढ़िए। If every element of A is related to itself only, इस ओनली पे जरा फोकस करिए बेटा, इस ओनली पे फोकस करिए, ठीक है। If every element of A is related to itself only, यानी कि अगर मैं एक एग्जाम्पल की बात करूं, इस पर एक रिलेशन डिफाइन किया गया। पहले तो यार को रिलेशन ऑन ए का मतलब क्या है? ए से ए पर। This is the meaning of relation on A. इसमें क्या क्या है? One comma one, four comma four, nine comma nine. हर एक एलिमेंट अपने आप से रिलेट करता है, only, only. This is identity relation. ध्यान दो, इसी एग्जाम्पल में, इसी एग्जाम्पल में डू यू एग्री कि are to identity नहीं है? क्यों? ये क्या, ये टू कहां से आ गया यार? ये थोड़ा मैंने एग्जाम्पल थोड़ा गलत लिख दिया। ए की अगर बात करें तो वन फोर नाइन था, ये कहां पे क्या लिख दिया मैंने यहाँ पे? थोड़ा सा बेटा मैंने गलत लिखा, बेटा मिनट, बेटा मिनट, यहाँ पे मैं ए लिख देता हूं। ए जो है वो है वन टू थ्री, ओके। ए जो है वन टू थ्री है, वन वन है, टू टू है, पर थ्री थ्री नहीं है। It is not identity. यहां वन वन टू टू थ्री थ्री सारे हैं, बट वन कॉमा टू भी आ गया, नॉट एन आइडेंटिटी।
सबको क्लियर हो गया? ये दोनों आइडेंटिटी नहीं है। तो ये ओनली का मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हर एक को अपने आप से रिलेट होना है एंड दैट्स इट, ना ज्यादा ना ही कम, ना ज्यादा ना ही कम। ये मैं क्यों स्ट्रेस कर रहा हूं, क्योंकि अगली डेफिनेशन जो है वो कुछ मिलती मिलती है, पर उसमें एक ही फर्क है, ओनली नहीं लिखा गया। Every element is related to itself. हर एक एलिमेंट अपने आप से रिलेट होता है, इसके आगे कुछ नहीं कहा गया। मतलब अब होने को कुछ ज्यादा भी हो सकता है। पहले एग्जाम्पल देखो, वेट वेट पीछे एग्जाम्पल देखो, यहां पे लिख रहा हूं मैंने ए लिया वन टू थ्री, रिलेशन लिख रहा हूं बेटा। पहले तो मुझे ये बताओ क्या ये रिफ्लेक्सिव है? Tell me in the chat, क्या ये रिफ्लेक्सिव है? क्या हर एक एलिमेंट अपने आप से रिलेट हुआ है? बताओ, क्या हर एक एलिमेंट अपने आप से रिलेट हुआ है? एक बच्चा कह रहा है यस, बाकी सारे नो। वेरी गुड। जो यस कह रहा है बेटा क्यों खून चूस रहे हो, ऐसा ना करो बेटा, गुस्सा नहीं खाते। थ्री, थ्री कहां पे रिलेट हुआ? थ्री नहीं हुआ एग्जैक्टली, तो अभी ये रिफ्लेक्सिव नहीं है। अच्छा अब ये बताओ, सोच के बताना, थ्री कॉमा थ्री क्या हर एक एलिमेंट अपने से रिलेट हुआ है? Tell me in the chat, क्या हर एक एलिमेंट अपने से रिलेट हुआ है? यस अमोघ, हुआ है सर। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, ये हर एक एलिमेंट अपने से रिलेट हुआ है, रिफ्लेक्सिव है। ये हर एक एलिमेंट अपने से ही रिलेट हुआ है, आइडेंटिटी भी है। आ गया समझ? ये आइडेंटिटी भी है, ये रिफ्लेक्सिव भी है, दोनों की कंडीशन फुलफिल कर रहा है। हर एक एलिमेंट अपने से ही रिलेट हो रहा है तो आइडेंटिटी, हर एक एलिमेंट अपने से रिलेट हो रहा है आइडेंटिटी। अब लगाना दिमाग, मैंने यहां पे एक एलिमेंट और ऐड किया one comma two, do you agree? अभी भी ये रिफ्लेक्सिव तो है पर आइडेंटिटी नहीं रहा। बोल दो, अभी भी ये रिफ्लेक्सिव तो है पर आइडेंटिटी नहीं रहा। दोनों का फर्क समझ आ गया? एग्जैक्टली। सो जो आइडेंटिटी रिलेशन है वो रिफ्लेक्सिव भी होता है क्योंकि उसमें भी सारे अपने आप से रिलेट होते ही हैं, बट ऐसे भी रिलेशन हैं जो रिफ्लेक्सिव तो होंगे पर आइडेंटिटी नहीं होंगे। सो, अब मैं कंक्लूड कर रहा हूं, आइडेंटिटी मतलब हर एक एलिमेंट को अपने से ही रिलेट होना है, ना ज्यादा ना कम। रिफ्लेक्सिव मतलब हर एक एलिमेंट को अपने से रिलेट होना है, ज्यादा भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, ज्यादा भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं। So that is identity and reflexive relation. Okay, so ये दोनों क्लियर। एग्जाम्पल भी पप्पी से रिलेशन आ गया जो अब शुरू होते हैं दमदार वाले डेफिनेशन। एक बच्चा कहता वाई, बेटा अगली बार किसी ने मेरे को डेफिनेशन पे वाई बोला ना, मैंने कैमरे में घुस के घर पे आके पिटाई करके जाना है तुम्हारी। बहुत बार बता चुका हूं, आखिरी बार बता रहा हूं आज, डेफिनेशन को चैलेंज नहीं करना बेटा। Definition is something which is defined, आप उसको नहीं कहोगे कि ऐसा क्यों डिफाइन किया, right. So definitions are to be taken as such. उसके बेस पे आप आगे चीजों को चैलेंज करते हो, डेफिनेशन को कभी चैलेंज नहीं करना। आ जाओ, अब आता है सिमेट्रिक रिलेशन। तो सिमेट्रिक रिलेशन क्या होता है? ले भैया पहले तो डेफिनेशन पढ़ो। अगर मैं, अच्छा इफ पे भी ये, हाँ यहां से, if A B belong to R implies B A belong to R. आम भाषा में बहुत सिंपल सी लैंग्वेज में बताऊं, अगर ए ने बी से प्यार किया तो बी को भी ए से प्यार करना पड़ेगा भैया। टू वे लव चलेगा, वन वे नहीं चलेगा। ये वो दुनिया है जहां पे टू साइडेड लव होगा, वन साइडेड लव नहीं होगा। सो, अगर ए बी से रिलेट करता है तो बी को भी ए से रिलेट करना होगा, तो ही हम सिमेट्रिक कहेंगे। अगर नहीं किया तो नॉट सिमेट्रिक कह देंगे। तो आप तो एग्जांपल दिखाओ, टू ने फोर से रिलेट किया। अब सुनो मेरी बात, अगर तो फोर भी टू से रिलेट कर रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है as far as symmetricity is concerned. देखते हैं, ले भैया फोर भी टू से रिलेट करता है, वेरी गुड, अभी तक कोई दिक्कत नहीं है। टू ने सिक्स से रिलेट किया, क्या सिक्स भी टू से रिलेट कर रहा है? कर रहा है। फोर ने फोर से रिलेट किया, वेल फोर फोर ऐसे लिखो चाहे ऐसे लिखो, फर्क नहीं पड़ता, तो फोर कमा फोर हैप्पी। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, डू यू ऑल एग्री, इसमें जितने भी ए बी आए हैं उनके बी ए भी बैठे हुए हैं, hence it is symmetric. Tell me in the chat. पहले तो जितने भी ए बी आए हैं उनके बी ए बैठे हुए हैं, hence it is symmetric. Love you too Shera. But अब मुझे जवाब देना, अब मुझे जवाब देना, अगर ये नहीं होता, अगर ये नहीं होता, do you agree now it is not symmetric? Now it is not symmetric, क्योंकि एक टू ए बी बैठा हुआ है जिसका बी ए नहीं बैठा। एक टू ने सिक्स से मोहब्बत की थी पर उसको मुड़ के मोहब्बत नहीं मिली, मुड़ के मोहब्बत नहीं मिली। शाबाश। तो पॉइंट क्या है? इट इज, बच्चे गलती क्या करते हैं, बच्चे क्या कहते हैं, सर इस ए बी के लिए बी ए आ तो गया तो सिमेट्रिक क्यों नहीं है? बेटा जी जितने भी ए बी आएंगे उन सबके बी ए बैठे होंगे तो कहेंगे सिमेट्रिक। अगर एक भी नाराज हो गया तो सिमेट्रिक नहीं कहेंगे, ठीक है, तो सिमेट्रिक नहीं कहेंगे। तो ये हो गया सिमेट्रिक रिलेशन, ठीक है। सो <laughs> एक बच्चे ने कहा सर फोर सिक्स नहीं है, तो नहीं है बेटा, तो क्या हो गया? रिलेशन में सारे एलिमेंट थोड़ी आएंगे, ऐ तो बेटा इसके बहुत सारे सबसेट बनेंगे, क्या कर रहे हो, ठीक है। रिलेशन जो है उसमें जितने भी ए बी हैं बी ए आने चाहिए। अब मुझे जवाब दो, यहां पे एग्जांपल कर रहा हूं, जवाब दो। मैंने रिलेशन लिया two comma two four comma four, that's it. बताओ ये सिमेट्रिक है क्या? ये सिमेट्रिक है? Tell me in the chat, फटाफट हम चेक भी कर लें, सब बढ़िया हो। ये सिमेट्रिक है? यस सर, बिल्कुल सर। ए बी है, बी ए है, मतलब देखो ए कॉमा ए ना बड़ा ही खुश बंदा होता है, इसको किसी से दिक्कत नहीं होती यार को, ए कॉमा ए को किसी से दिक्कत नहीं होती। जो इंसान अपने आप से प्यार करना सीख लेता है भैया वो तो खुदा का बंदा है। तुम अपने आप को अप्रिशिएट कर पा रहे हो, मतलब तुम्हारे अंदर बड़ा एक्सट्रीम लेवल की पॉजिटिविटी है। वरना आजकल के जमाने में दिक्कत ही है कि हम अपने आप को ही प्यार नहीं कर पाते। So two comma two four comma four happy है। अब मुझे जवाब देना, थोड़ा चेंज करने लगा हूं। R three two four that's it. क्या ये सिमेट्रिक है? क्या ये सिमेट्रिक है? टू कॉमा फोर, क्या ये सिमेट्रिक है? बिल्कुल नहीं है सर। टू कॉमा फोर तो बैठा बट फोर कॉमा टू नहीं बैठा, बिल्कुल नहीं सिमेट्रिक सर। अच्छा अब जवाब दो, फोर टू, अब ये सिमेट्रिक है? Tell me in the chat, अब ये सिमेट्रिक है? अभी ये सिमेट्रिक है? बिल्कुल है सर। ए बी बैठा था, बी ए भी आ गया। अब जवाब दो, टू सिक्स, अब ये सिमेट्रिक है? अभी ये सिमेट्रिक है? नहीं है सर। सर जी ये वाला ए बी तो खुश था, ये वाला ए बी खुश नहीं हुआ, नॉट सिमेट्रिक। तो सबको अब सिमेट्रिक का मतलब क्लियर हो गया। अब ना ये सवाल पढ़ो जरा, ये सवाल पढ़ो, इस सवाल को पढ़ो पहले। यार एक रिलेशन दिया हुआ है, उसको कैसे चेक करना कि वो सिमेट्रिक है या नहीं, ये हमने देख लिया। बट अगर एक रिलेशन ऐसा दिया हुआ है जिसमें बहुत सारे एलिमेंट हैं, प्रूव कैसे करेंगे कि वो सिमेट्रिक है? प्रूव कैसे करेंगे कि वो सिमेट्रिक है? पहले तो सुन मेरी बात, डू यू ऑल एग्री इस रिलेशन में बहुत सारे एलिमेंट आने वाले हैं, सारे ए बी इंटीजर्स जिनका डिफरेंस फोर से डिविजिबल है वो सारे यहां पे आएंगे। Two comma four, two comma ten, four comma eight, जितने भी ए और बी इंटीजर हैं जिनका डिफरेंस फोर से डिविजिबल है वो सारे यहां पे आएंगे। तो यहां पे बहुत बड़ी लिस्ट आएगी, तो यहां पे मैं ऐसे चेक नहीं कर पाऊंगा एक एक उठाकर। शाबाश। तो अब सुनो मेरी बात, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप।
जब भी किसी रिलेशन को सिमेट्रिक प्रूव करते हैं तो उसका तरीका क्या होता है ये सुन लो। जब भी कोई रिलेशन सिमेट्रिक प्रूव करना है उसका तरीका क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट उसका पहला स्टेप है let A B belong to relation. Symmetric क्या कहता है, अगर ए बी आया तो बी ए आना जरूरी है, तो let A B belong to R लेके चलो और प्रूव कर दो कि पक्की बात है बी ए भी आएगा। Do you all agree? अगर मैं ये लेके चला और मैंने ये दिखा दिया तो पक्की बात है रिलेशन सिमेट्रिक होगा। Tell me in the chat. Symmetric को प्रूव करने का तरीका सुन लो, let A B belong to R और वहां से प्रूव करो कि बी ए भी है। That is a way. सबसे इंपॉर्टेंट ये पहला स्टेप ये, बच्चे यही नहीं लिख पाते, इसी करके अटकते हैं। तो याद रखो जब भी आपको प्रूव करना होगा सिमेट्रिक, ये स्टेप लिख देना। अब इसका मीनिंग लिखो, a minus b is divisible by four implies a minus b is divisible by four. एक बात बताओ, वह तो मैं इसको एक लाइन में खत्म कर सकता हूं, बट मैं थोड़ा सा तुम्हारा नॉलेज बढ़ाना चाहता हूं। डू यू एग्री एक नंबर फोर से डिविजिबल है, इसका मतलब होता है कि वो फोर इंटू समथिंग टाइप का है। Tell me in the chat. A number is divisible by four का मतलब क्या है कि वो नंबर फोर इंटू समथिंग टाइप का है। फटाफट चैट में बोलो, बहुत बच्चे ना केवल उसको सोच नहीं पाते अगर पहले ना पढ़ा हो। वेरी गुड। तो बेटा तुम्हें नहीं लगता कि जो मैं चाहता हूं बी ए को रिलेशन में लेके आना, बेसिकली मैं क्या चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि B minus A divisible by four prove हो जाए, डिविजिबल बाय फोर प्रूव हो जाए। हो तो गया बेटा, देख पा रहे हो, हो तो गया। अगर a माइनस बी फोर के है तो b माइनस ए को फोर इंटू माइनस के लिख सकता हूं, फोर इंटू माइनस के लिख सकता हूं। तो पक्की बात है b माइनस ए भी फोर से डिविजिबल है। Hence b comma a also belong to R. So let me conclude now. जब भी आपने एक रिलेशन को सिमेट्रिक प्रूव करना है, let a b belong to R लिखो और एंड में ये लिखो, यहां से शुरू हो जाओ, इसका मीनिंग लिखो, रिलेशन की डेफिनेशन दी है, मीनिंग लिखो और स्टेप बाय स्टेप यहां तक पहुंच जाओ। बहुत आसान होगा पहुंचना अगर आपको पहले से पता है कि पहुंचना यहां पे है, बस ये दिमाग में रखना। शाबाश। इससे पहले कि आगे चलूं, एक छोटी सी बात, कई बार रिलेशन ना नंबर्स की बजाय एक लैंग्वेज में भी दिए होते हैं, जैसे कि ये एग्जांपल देखो, फिर हम आगे चलेंगे। ये एग्जांपल पढ़ो, relation are defined on A, यहां पे ए मत लिखो, डिफाइंड ऑन plane, ऐसे लिख लो, लाइंस इन प्लेन ऐसे लिखो, defined on lines in plane as L1 will be related to L2 if L1 is perpendicular to L2. Do you agree perpendicular is a symmetric relation? क्योंकि अगर L1 L2 के परपेंडिकुलर है तो L2 भी L1 के परपेंडिकुलर है। गॉड ब्लेस यू बेटा एवरीबॉडी, डू यू अंडरस्टैंड? अगर L1 L2 के परपेंडिकुलर है तो L2 भी L1 के परपेंडिकुलर है। अगर L1 को L2 से प्यार हो गया तो L2 को भी L1 से प्यार हो गया। सो, कई बार ऐसे लैंग्वेज में भी आएंगे, डरना नहीं है, ऐसे एक दो सवाल हम आगे फिर से करेंगे। शाबाश, गॉड ब्लेस यू। तो आगे चलो, अब एक एग्जाम्पल देखो, यहां से थोड़ा रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक का थोड़ा डेफिनेशन और क्लियर होगा। सवाल पढ़ो जब तक मैं लिखता हूं, ये सवाल पढ़ो फटाफट। Five five six six seven eight six seven. कहता आप ए पर डिफाइन कर रहे हैं फाइव सिक्स सेवन नाइन पर, इस रिलेशन में और क्या क्या ऐड करना पड़ेगा ताकि ये रिफ्लेक्सिव भी बन जाए, ये सिमेट्रिक भी बन जाए। ठीक है जी, क्या क्या ऐड करना पड़ेगा? सबसे पहले मुझे ये बताओ इन द चैट, क्या ये अभी रिफ्लेक्सिव है? ये रहा तुम्हारा ए, क्या ये अभी रिफ्लेक्सिव है? क्या हर एक एलिमेंट को अपने से प्यार हो चुका है? क्या हर एक एलिमेंट को अपने से प्यार हो चुका है? नहीं हुआ सर, फाइव फाइव तो हो गया, सिक्स सिक्स तो हो गया, सेवन सेवन और नाइन नाइन नहीं हुआ, तो पहले वो करो। तो सेवन कॉमा सेवन को आना पड़ेगा, नाइन कॉमा नाइन को आना पड़ेगा। Now I have made sure कि ये जो नया वाला रिलेशन मैं बना रहा हूं एलिमेंट्स ऐड करके, ये रिफ्लेक्सिव हो गया। क्या ये अभी सिमेट्रिक है? क्या ये अभी सिमेट्रिक है? बताओ इन द चैट. यहां पे हाँ बिल्कुल सही बोला, यहाँ पे एट नहीं है, आज थोड़े से यहाँ पे एरर है टाइपिंग, मैं ये चेक करवाता हूँ बेटा, थैंक यू। ये सेवन नाइन होगा, नाइन, थोड़े एरर है, मैं आज टाइपिंग को ठीक करवाता हूं बाद में। चलो, नहीं सर सिमेट्रिक नहीं है, क्यों सर? सेवन नाइन तो आ गया बट नाइन सेवन नहीं आया। लो भैया नाइन सेवन तो आना चाहिए सर, अभी भी सिमेट्रिक नहीं है। सिक्स सेवन तो आ गया बट सेवन सिक्स नहीं आया। ओके, अब मुझे बस एक चीज बताना आराम से, ज्यादा सोचना नहीं, एक चीज बताओ। एक रिलेशन दिया हुआ था, उसमें कुछ एलिमेंट मैंने और रखे, डू यू एग्री कि ये जो नया रिलेशन बना ये रिफ्लेक्सिव भी है, ये सिमेट्रिक भी है, ये रिफ्लेक्सिव भी है, ये सिमेट्रिक भी है, ये नया रिलेशन बन गया है। ऑफ कोर्स सेम नहीं है, नया है, ये रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है, एग्जैक्टली। तो मेरे को मिनिमम कितने एलिमेंट ऐड करने पड़े इसको रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक बनाने के लिए? चार, वन टू थ्री फोर। तो आंसर इज फोर।
God bless you. तो थोड़ा अंडरस्टैंडिंग के लिए सवाल ये। अब आता है बेटा सबसे खतरनाक रिलेशन। जिन्होंने थोड़ा बहुत पढ़ रखा है रिलेशन, या जो भी ट्वेल्थ पास बच्चे बैठे हैं, जो भी अपीयर हो रहे हैं, उनको पता है इसकी इज्जत क्या है, और तुम सबने इसकी इज्जत अब करनी सीखनी है। तुम एक मैं अलग तरीके से बताऊंगा, नॉर्मली इसको टीचर जो बताते हैं या बुक्स में दिया होता है एक अलग तरीके से दिया होता है, मैं तुमको एक डिफरेंट वे बताऊंगा। मेरे तरीके से चलोगे, बिगिनिंग में सवाल कोई नहीं अटकेगा, बट हाँ ये जरूर लगेगा कि यार सर ने ऐसे क्यों करवाया, ये जरूर लगेगा, बट सवाल कोई नहीं अटकेगा। तो इसमें बिगिनिंग में आपको मेरी अप्रोच फॉलो करनी है ताकि सवाल कोई ना अटके। And I assure you after some time तुम्हें अपने आप ही फील आ जाएगी, अरे हाँ यार ये सर सही बोल रहे हैं, ऐसे ही सोचना बेटर है इसको। ठीक है, तो आओ मेरे बात समझो एक minute. Okay, relation R on set A is transitive if X related to Y and Y related to Z implies X related to Z. पहले तो ये डेफिनेशन क्या कहती है ये समझ ले। कहता अगर अगर X को Y से प्यार हुआ एंड Y को Z से प्यार हुआ तो X का Z से प्यार होना जरूरी है। पहले तो कंडीशन समझ आ गई। अगर X को Y से प्यार हुआ एंड Y को Z से प्यार हुआ तो X को Z से प्यार होना जरूरी है। Do you all agree? आई शाबाश। तो बेटा मैं ना एक एग्जाम्पल करवा रहा हूं और यहां से मैं इसकी डेफिनेशन को समझने का एक अलग तरीका दूंगा, ठीक है, ध्यान से सुनना। One two two three one three, पहले यही रखते हैं। मुझे जरा बताओ ये ट्रांजिटिव है या नहीं, ये ट्रांजिटिव है या नहीं, बस इतना बताओ, ये ट्रांजिटिव है या नहीं? हाँ सर लग तो रहा है, सर लग तो रहा है सर। वन को टू से प्यार हुआ, टू को थ्री से प्यार हुआ, वन को थ्री से भी प्यार हो गया, एक्स वाई आया, वाई जेड आया, एक्स जेड भी आ गया। सर लग तो रहा है, अच्छा लग रहा है बेटा, वेरी गुड, लगना चाहिए, अभी तक चीजें लगनी ठीक है। थोड़ा आगे चल रहा हूं, टू थ्री थ्री वन, अब बताओ क्या ये अभी ट्रांजिटिव है? अब बताओ, एक दो बच्चों को जिनको हल्का सा डाउट है कि सर बाकियों को पता लग गया कि हाँ ट्रांजिटिव है, हमको नहीं पता लगा, डोंट वरी, मैं एनी how भी बेस ही बना रहा हूं बस। क्या अभी ये ट्रांजिटिव है?
मैक्सिमम कह रहे हैं नो, कुछ कह रहे हैं यस। अच्छा, जो तो नो कह रहे हैं ठीक है, जो यस कह रहे हैं मुझे ये बताओ यार, टू को थ्री से प्यार हुआ, थ्री को वन से प्यार हुआ, डू यू एग्री? टू को वन से प्यार होना चाहिए था, क्या टू को वन से प्यार हुआ है? Tell me in the chat, क्या टू को वन से प्यार हुआ है? ओए यहां पे वन को टू से प्यार हुआ है, टू को वन से प्यार नहीं हुआ है। हाँ बिल्कुल नहीं हुआ सर। सर टू को थ्री से प्यार हुआ, थ्री को वन से प्यार हुआ, तो टू को वन से प्यार होना जरूरी था, बट नहीं हुआ, तो ये नॉट ट्रांजिटिव है, तो ये नॉट ट्रांजिटिव है। पंगा पड़ गया, पंगा पड़ गया। चलो अब मेरी बात सुनो, just assure me in the chat, एक हल्का सा बेसिक क्लियर हो गया, हल्का सा बेसिक क्लियर हुआ, बताओ चैट में, हल्का सा बेसिक, क्योंकि अब मैं इसकी अप्रोच बिल्कुल चेंज करने वाला हूं, पर I want कि इससे पहले कि मैं अप्रोच चेंज करूं, पहले एक बेसिक सा क्लियर हुआ कि हाँ ए को बी से प्यार, बी को सी से प्यार, ए को सी से प्यार, शाबाश। अब बेटा मेरी ध्यान से सुनना बात, बहुत ध्यान से। हम्म, हम इस डेफिनेशन को अलग तरीके से करेंगे। कैसे करेंगे सुनो, मैं तुम्हें तरीका बताऊंगा नॉट ट्रांजिटिव का, मैं तुम्हें तरीका बताऊंगा नॉट ट्रांजिटिव का। सुनो मेरी बात, if X Y is there and Y Z is there but X Z is not there, तो मैं कहूंगा not transitive. Do you all agree? तो मैं कहूंगा not transitive. Do you all agree? बहुत फोकस रखना, यहां पे बच्चे अक्सर लड़खड़ाते हैं। Do you all agree? X Y है, वाई जेड है, एक्स जेड नहीं है, तो मैं कहूंगा नॉट ट्रांजिटिव। शाबाश। अब बेटा तुम बस मुझे ये बताओगे कि क्या नॉट ट्रांजिटिव है या नहीं, यानी कि मैं नॉट ट्रांजिटिव लिखूंगा, नॉट ट्रांजिटिव का आंसर। क्या यहां पे आर वन पे आर वन ढूंढता हूं, इसको इसी को कह दो, क्या यहां पे तुम ऐसे एक्स वाई और वाई जेड ढूंढ पा रहे हो जिसके लिए एक्स जेड नहीं है? बताओ इन द चैट, क्या तुम यहां पे ऐसे एक्स वाई और वाई जेड ढूंढ पा रहे हो जिसके लिए एक्स जेड नहीं बैठा हुआ? हाँ सर ढूंढ पा रहे हैं, ढूंढ पा रहे हैं सर। सर ये और ये बैठा है, इसके अलावा और भी हो सकते हैं, और भी हो सकते हैं। मैं कह रहा हूं एक भी ढूंढ लिया काम खत्म, एक भी ढूंढ लिया काम खत्म। सर ढूंढ पा रहे हैं तो इसको कहेंगे नॉट ट्रांजिटिव। और बेटा अब आ रहा है असली ट्विस्ट, अब आ रहा है असली ट्विस्ट, ध्यान से सुनना।
अगर तुमने ऐसे एक्स वाई वाई जेड ढूंढ दिए जिसके लिए एक्स जेड नहीं बैठा हुआ, तुम कह दोगे not transitive, not transitive. But अगर ऐसा एक्स वाई और वाई जेड नहीं ढूंढ पाए तो क्या बोलेंगे? Tell me in the chat. अगर ऐसा एक्स वाई और वाई जेड नहीं ढूंढ पाए तो क्या बोलेंगे? बोलो। ट्रांजिटिव। कॉन्फिडेंस रखना अपनी लर्निंग पे, लड़खड़ाना मत, जवाब दो। One comma two, three comma four, क्या यहां पर ऐसे एक्स वाई और वाई जेड ढूंढ पा रहे हो? Tell me in the chat. क्या यहां पर ऐसा एक्स वाई और वाई जेड ढूंढ पा रहे हो जिसके लिए एक्स जेड नहीं बैठा हुआ? Just tell me this thing, just tell me this thing. क्या यहां पे ऐसा एक्स वाई और वाई जेड ढूंढ पा रहे हो? ट्रांजिटिव या नॉट ट्रांजिटिव का आंसर मत दो, मुझे यह बताओ क्या ऐसा एक्स वाई और वाई जेड ढूंढ पा रहे हो जिसके लिए एक्स जेड नहीं बैठा हुआ? एक बच्चा कह रहा है यस, बाकी सारे नो। बेटा जो यस कह रहा है जरा मुझे भी बताओ कौन सा एक्स वाई और वाई जेड ढूंढ पा रहे हो। ऋषि जरा बताओ ऐसा कौन सा एक्स वाई और वाई जेड ढूंढ पा रहे हो जिसका एक्स जेड नहीं बैठा हुआ? Tell me in the chat. Rishi, एक बच्चा जो यस बोल रहा है, जो भी बच्चा यस बोल रहा है मुझे जवाब दो, कौन सा एक्स वाई और वाई जेड है, कौन सा एक्स वाई और वाई जेड है? बताओ बताओ फटाफट, बताओ बताओ। अगर पता नहीं तो फिर बोल क्यों रहे हो? फिर तो नहीं ढूंढ पाए ना, नहीं ढूंढ पा रहे हो यार। मेरे को तो एक्स वाई के बाद वाई जेड ही नहीं दिख रहा। Tell me in the chat yes और नो। मुझे तो एक्स वाई के बाद वाई जेड ही नहीं दिख रहा, तो कहां से ढूंढ दूंगा एक्स वाई और वाई जेड? तो अब सुनो मेरी बात, यहां पे मेरे को एक्स वाई और वाई जेड नहीं मिल रहा, तो क्या इसको मैं नॉट ट्रांजिटिव बोलूंगा? नहीं, ट्रांजिटिव। अब सुनो मेरी बात ध्यान से, अब मैं इसको कंक्लूड कर रहा हूं, सुनो मेरी बात, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक ही कंडीशन है जिसमें मैं रिलेशन को नॉट ट्रांजिटिव बोलूंगा। वो कंडीशन क्या है? अगर मेरे को एक्स वाई और वाई जेड मिल गया जिसके लिए एक्स जेड नहीं बैठा हुआ। यहां मुझे एक्स वाई और वाई जेड मिल गया था जिसके लिए एक्स जेड नहीं बैठा हुआ। यहां मुझे एक्स वाई और वाई जेड नहीं मिल रहे, तो ये ट्रांजिटिव है। This is the only condition जिसमें नॉट ट्रांजिटिव कहेंगे। सबको समझ आ गया तो हैशटैग वी एल ओ पी लिख दो। बहुत बच्चे इसमें लड़खड़ाते हैं, बट अगर तुम्हें मेरा तरीका समझ आ गया तो तुम लड़खड़ाओगे तो नहीं, जवाब तो पक्का सही दे दोगे।
शाबाश। तो एक दो एग्जांपल और करते हैं। अब आ जाओ, मुझे इसका जवाब दो। जिस चीज का मैं जवाब पूछूंगा उसका जवाब देना है, ठीक है, कुछ और आंसर मत देना। मेरा क्वेश्चन है, सुनो, मेरा क्वेश्चन है, क्या तुम यहां पे एक्स वाई और वाई जेड ढूंढ पा रहे हो जिसके लिए एक्स जेड नहीं बैठा हुआ? बस इसका जवाब दो। क्या यहां पे एक्स वाई और वाई जेड ढूंढ पा रहे हो जिसके लिए एक्स जेड नहीं बैठा हुआ? ढूंढ पा रहे हो या नहीं ढूंढ पा रहे हो? सर नहीं ढूंढ पा रहे, बिल्कुल नहीं ढूंढ पा रहे, बिल्कुल सर अब तो बिल्कुल नहीं ढूंढ पा रहे। <laughs> अब आ गया सर वन टू और टू थ्री दिखा था पर कमबख्त वन थ्री आ गया, टू थ्री नहीं आगे कुछ जा ही नहीं रहा, वन थ्री आगे कुछ जा ही नहीं रहा। सर मैं ऐसा कोई भी X Y and Y Z नहीं ढूंढ पा रहा जिसके लिए एक्स जेड नहीं बैठा हुआ, तो ये ट्रांजिटिव है। अब यहां पे आओ, क्या तुम यहां पे एक्स वाई और वाई जेड ढूंढ पा रहे हो जिसके लिए एक्स जेड नहीं बैठा हुआ? बस हां या ना बोलो बस। क्या ऐसा एक्स वाई और वाई जेड ढूंढ पा रहे हो जिसके लिए एक्स जेड नहीं बैठा हुआ? इसमें बताओ, पूरा देख लेना एंड तक। हां सर ढूंढ पा रहे हैं सर जी, ये बैठे हैं कल्प्रिट्स। सर मैं फोर फाइव और फाइव वन ढूंढ पा रहा हूं जिसके लिए फोर वन नहीं बैठा हुआ। अगर तुमने ऐसे एक्स वाई और वाई जेड ढूंढ दिए जिसके लिए एक्स जेड नहीं बैठा हुआ तो वो नॉट ट्रांजिटिव है। मैं क्या पहले चैट में बता दूं, नजारे आ गए, बहुत इजी हो गया अब। अगर तुम इस तरह से चलोगे, अगर तुम इस तरह से चलोगे सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। अपने आप फ्रेंड से डिस्कस कर सकते हो, जो इनको सीधा पढ़ते हैं उनको दिक्कत आती है बहुत जगह पे, पर हम इसको उल्टा पकड़ेंगे कि नॉट ट्रांजिटिव को चेक करेंगे हम। हम ट्रांजिटिव चेक ही नहीं करेंगे, हम नॉट ट्रांजिटिव चेक करेंगे। आ जाओ अब लास्ट में आओ, क्या यहां पे ऐसा एक्स वाई और वाई जेड ढूंढ पा रहे हो जिसके लिए एक्स जेड ना हो? बताओ क्या यहां पे ढूंढ पा रहे हो? बिल्कुल नहीं ढूंढ पा रहे सर, क्योंकि यहां पे तो एक्स वाई और वाई जेड ही नहीं है, यहां तो एक्स वाई और वाई जेड ही नहीं है। वो पहले एक्स वाई और वाई जेड आ जाते तो ही तो सवाल उठता कि एक्स जेड नहीं है या है। तो यहां पे सर हम ऐसा कोई एक्स वाई और वाई जेड नहीं ढूंढ पा रहे जिसके लिए एक्स जेड ना हो, तो दिस इज ट्रांजिटिव।
डन है, आगे नहीं जा रहे, बहुत बढ़िया। सो मेरे बच्चों चैट में बता दो, हमेशा जब भी तुम ट्रांजिटिव नॉन ट्रांजिटिव वाला सवाल कर रहे हो, आपको हमेशा नॉट ट्रांजिटिव के लिए चेक करना है। और कैसे चेक करना है? एक्स वाई और वाई जेड। अगर ये दो चीजें हैं, अगर ये दो चीजें हैं एंड एक्स जेड नहीं है, सिर्फ तब ही तुम नॉट ट्रांजिटिव लिखोगे, बाकी कुछ भी हो जाए सब ट्रांजिटिव है। चक्को नहीं आ रहे, आ जाओ आगे। प्रूव दैट दिस थिंग। इससे पहले कि हम ट्रांजिटिव के और, हमें ट्रांजिटिव के और एग्जाम्पल करने हैं, ओके, जैसे हमने पीछे किए ना, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल और करने हैं, बट उससे पहले हम थोड़ा थ्योरेटिकल वे भी देखें कि स्कूल में प्रूव कैसे किया जाता है। Prove that the relation this is transitive relation. सुनो मेरी बात, सिमेट्रिक कैसे प्रूव करते हैं मैंने आपको अभी बताया, राइट। अब <laughs> एक बच्चा कहता सर आपने थर्ड रिलेशन को ट्रांजिटिव लिखा। हरसिमरन बेटा अगर आप 10 मिनट पहले आए होते तो आप भी उसको ट्रांजिटिव ही लिखते। आ जाओ, prove that this relation is transitive. अब सुनो मेरी बात, कैसे ट्रांजिटिव प्रूव किया जाता है? अगेन जैसा मैंने सिमेट्रिक में बताया था, सबसे पहला स्टेप ही सबसे इंपॉर्टेंट है। और पहला स्टेप क्या होता है? Let A B belong to relation and B C belong to relation. This is the first step, this is the first step. अगर ये कर दिया तुम्हारा 80% प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा। I am telling you, बच्चे पहला स्टेप ही नहीं कर पाते, बच्चों को यही नहीं पता होता कि शुरू कैसे करना है। ओके, यही नहीं पता लगता कि शुरू कैसे करना है। तो जब भी आपको ट्रांजिटिव प्रूव करना है, this is your first step. And what will be your last step? You will be ending up proving that AC belong to R. Do you all agree? This is what you should end up proving. ये आप लेके चलेंगे। देखो अगर ए बी और बी सी है तो ए सी बैठा हुआ है, ये मैं प्रूव कर दूंगा, खत्म बात। एक बार अपने हेल्प के लिए इसका मीनिंग लिख लो कि भैया प्रूव करना क्या है। प्रूव करना है A is factor of C. चलो भाई करेंगे प्रूफ। अभी हम सॉल्यूशन शुरू करें। पहले इसका मीनिंग क्या बना? A is factor of B. Okay, A, A is factor of B, ऐसे ही लिखेंगे। फिर इसका मीनिंग लिखो, B is factor of C, that is C equal to B into something.
तुम्हें फाइनली प्रूव क्या करना है? A is a factor of C, यानी कि तुम्हें चीजों को ए और सी में लेके आना है। मतलब बी को खत्म करना है ना, बी मैं नहीं चाहता, ए और सी में लेके आना है। तो एक काम करो, बी की जो वैल्यू है ना यहां पे पुट कर दो, बी की जो वैल्यू है वो यहां पे पुट कर दो, अपने आप चीजें जो है ए और सी में आ जाएंगी। लो भैया, C is equal to B की वैल्यू रखो ए के वन के टू। अब जरा मुझे चैट में बताओ, मैंने बी की वैल्यू रख दी, do you agree you have proved what you wanted to prove, you have proved what you wanted to prove, it implies A is factor of C, और यही मुझे प्रूव करना था। चक्को नजारे। सो, जब भी ट्रांजिटिव प्रूव करना है हमेशा ये पहला स्टेप लिख दो, let A B belong to relation, B C belong to relation, and पहुंचना कहां पे है ए सी, ये लिख दो। स्टेप बाय स्टेप करोगे अपने आप ही हो जाना, कभी दिक्कत ही नहीं आने वाली। शाबाश। अब थोड़े से सवाल संगीनियत की ओर बढ़ेंगे बेटा, अब थोड़े संगीन हो जाएंगे हम। ओके नवांश, अब थोड़े संगीन होने वाले हैं, चीजें बड़ी होने वाली हैं, डरना नहीं है। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है पर मुद्दा वही है, आपको दो रिलेशन दिए गए हैं, चेक करना है कौन सा सिमेट्रिक है, ट्रांजिटिव है, यानी कि सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव पे कमेंट करना है। ओके, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव पे कमेंट करना है। तो चलो एक साफ पेज पे आते हैं और शुरू करते हैं। ले बेटा, पहले हम इसका सिमेट्रिक चेक कर रहे हैं कि ये सिमेट्रिक है या नहीं। मेरे साथ साथ चलना। सी ए है, देखो कि एसी बैठा है, हाँ सर एसी बैठा है, चलो ये तो खुश है। बीबी भैया सेम सेम कभी दुखी नहीं करते, चैट में लिख दो सर सेम सेम कभी दुखी नहीं करते, इनको अपने आप से प्यार है, ये किसी को दुखी नहीं करते। एसी बैठा है तो सी ए तो पहले आ ही चुका है। सी सी वो पहले से ही सेम है। बीसी आ गया तो अब सीबी, क्या सीबी बैठा है? यस सर सीबी बैठा है। ए ए को अपने आप से प्यार है भैया, सिमेट्रिक तो क्लियरली है, कोई दिक्कत ही नहीं है, सिमेट्रिक में कोई दिक्कत नहीं आ रही हमें। शाबाश। अब इसको भी सिमेट्रिक चेक कर लेते हैं, आ जाओ, फिर दोनों को ट्रांजिटिव चेक करेंगे जिसमें ज्यादा मजा आएगा। ए बी बी ए, चलो इनको कोई दिक्कत नहीं है। सी सी को वैसी दिक्कत नहीं होती। सी ए ए सी बैठा है, चलो दिक्कत नहीं, इसको दिक्कत नहीं, इसको दिक्कत। ओ मैं क्या महाराज, दोनों बड़े प्यार से सिमेट्रिक हैं, दोनों बड़े प्यार से सिमेट्रिक हैं, दोनों बड़े प्यार से सिमेट्रिक हैं। शाबाश बेटा। अब बारी बारी ट्रांजिटिव की, अब सुनना ध्यान से, यहां पे असली मेहनत लगती है।
सर जी मैं तो ट्रांजिटिव चेक ही नहीं करता, मैं तो नॉट ट्रांजिटिव चेक करता हूं। नॉट ट्रांजिटिव का आंसर पता है तो ट्रांजिटिव का अपना पता लग जाएगा। तो चलो सर इसका नॉट ट्रांजिटिव चेक करते हैं कि है या नहीं, है या नहीं। ढूंढो इसमें क्या कोई एक्स वाई और वाई जेड मिल रहे हैं जिसके लिए एक्स जेड ना बैठा हो। ढूंढो जरा इसमें, पहले वाले में, पहले वाले में ढूंढो कि क्या ऐसे एक्स वाई और वाई जेड मिल रहे हैं जिसके एक्स जेड ना बैठा हो। अगर मिल रहा है तो बता दो, नहीं मिल रहा तो भी बता दो। निखिल बेटा सब्सक्रिप्शन की बात सेशन के एंड पे करेंगे, अभी पूरा फोकस यहां पे, ठीक है। नहीं मिल रहा, किसी को नहीं मिल रहा, चलो मैं भी ढूंढता हूं, आ जाओ देखें। तो बेटा आओ, अब मैं तुमको ढूंढना बता रहा हूं, ढूंढते कैसे हैं, आ जाओ मेरे साथ ढूंढो, बिल्कुल साथ साथ चलना। मैंने देखा सी ए, तो अब मैं देखूंगा कि क्या कोई पेयर ए से शुरू हो रहा है, क्या क्या कोई पेयर ए से शुरू हो रहा है? ये तो नहीं हो रहा, ये हो रहा है। अच्छा ध्यान से देख लो, सी ए ए सी मतलब सी कॉमा सी आना चाहिए, सी कॉमा सी बैठा हुआ है। तो भैया इसका मतलब क्या, मेरी बात है ध्यान सुनो, मतलब ये वाली चीज दुखी नहीं कर रही, बिल्कुल दुखी नहीं कर रही, ये बन गया। अब आगे चलो, बी बी तो वैसे ही दुखी नहीं करता, सेम सेम वाले कभी दुखी नहीं करेंगे, पी जाओ, ए सी पे आओ। अब देखो कि क्या कोई पेयर सी से शुरू हो रहा है, और जब देख रहे हैं ना शुरू से शुरू होना है, हाँ सर ये वाला शुरू हो रहा है सी से, देख लो ए सी सी ए, तो यानी कि ए कॉमा ए को आना पड़ेगा, ए कॉमा ए को आना पड़ेगा। सर बैठा है ए कॉमा ए, मतलब ये भी दुखी नहीं कर रहा। अब बेटा यहां पे आओ, सी सी तो वैसे ही दुखी नहीं करता, बी सी देखो कि क्या कोई चीज सी से शुरू हो रही है, देखो कि क्या कोई चीज सी से शुरू हो रही है। क्या तुम देख पा रहे हो दो चीजें सी से शुरू हो रही हैं, ये वाली, ये वाली। इसकी चिंता नहीं करनी, पहले बता दूं, सेम सेम कभी दुखी नहीं करेगा, सेम सेम कभी दुखी नहीं करेगा। दो दो चीजें बैठी हैं, दोनों के लिए चेक करना पड़ेगा, दोनों के लिए चेक करना पड़ेगा। तो पहले इन दोनों को चेक करते हैं। बी सी सी ए, क्या बी ए है? वो बी ए नहीं बैठा हुआ, ओ शिट, देखो बी ए नहीं बैठा हुआ, बी सी बैठा है, सी ए बैठा है, बट बी ए नहीं बैठा है। तो तुमने ऐसा एक्स वाई और वाई जेड ढूंढ दिया जिसके लिए एक्स जेड नहीं बैठा, तो ये पक्के से नॉट ट्रांजिटिव है।
एक बस चैट में इतना बताओ, 70% समझ आ गया कि कैसे चेक करते हैं, फिर हम सेकंड एग्जांपल करेंगे, 100 हो जाएगा। 70% चेक समझ आ गया, पहले से शुरू होना है और एक एक को पकड़ पकड़ के चेक करना है, एक एक को पकड़ के, ऐसे रैंडमली नहीं ढूंढने, रैंडमली ढूंढोगे तो नहीं मिलने वाले। शाबाश। अब आ जाओ सेकंड एग्जांपल पे। अब थोड़ा फास्ट चलेंगे क्योंकि अब तुम्हें बेसिक क्लियर है। ले भाई, सबसे पहले इसको पकड़ो, देखो कि बी से क्या क्या शुरू हो रहा है। बी से ये शुरू होता है, ये शुरू होता है। इसकी टेंशन कभी नहीं लेनी, सेम सेम तो कभी दुखी नहीं करेगा, उसकी टेंशन वैसे ही नहीं है, हट। इसकी है तो ए बी और बी ए, ए ए बैठा हुआ है, A B B A, A A बैठा हुआ है, तो यानी कि ये खुश है, ये दुखी नहीं कर रहा। लो जी, ये दुखी नहीं कर रहा। अब आ जाओ बी ए पर। जब मैं कह रहा हूं बी ए, अब मैं देखूंगा कि कुछ ए से शुरू होता है या नहीं। फिर से याद दिलाऊं, जब ए से चेक करना है यहां से शुरू होना है। बच्चे ना यहां से शुरू हो जाते हैं, भाई पिछला क्यों भूल गए, शुरू से शुरू हो जाओ। B A A B A B, B A है ए बी है, तो बी कॉमा बी होना चाहिए। बैठा है, बैठा है, झूठ मत बोलना। कितनों ने यह देख लिया था कि बी ए के साथ ए बी भी चेक करना पड़ेगा और बी ए के साथ ए सी भी चेक करना पड़ेगा। Tell me in the chat. कितनों ने देख लिया था कि बी ए के साथ इसे भी चेक करना पड़ेगा और उसको भी चेक करना पड़ेगा? सच्ची बोल दो सारे चैट में, झूठ कोई नहीं बोलेगा। बिगिनिंग में बच्चे बड़ा मिस करते हैं, उनको एक दिखता है वहीं पे खुश हो जाते हैं, बाकी देखते ही नहीं आगे। मां कसम से, अरे शाबाश, I am so happy, very good. तो हमने ये तो देख लिया कि ये दुखी नहीं करता, अब उसको चेक करते हैं। बी ए है, ए सी है, तो बी सी होना चाहिए। वो बी सी नहीं बैठा, मैं कहा बी सी बैठा ही नहीं है। बी ए है, ए सी है, बट बी सी नहीं है, पक्के से नॉट ट्रांजिटिव। एक भी जगह तुमको अगर एक्स वाई और वाई जेड मिल गया जिसके लिए एक्स जेड नहीं बैठा हुआ, सीधे के सीधे नॉट ट्रांजिटिव लिख दोगे, वहीं पे रुक जाओगे, आगे जाना ही नहीं है। और अगर एंड तक जाते जाते तुम्हें कोई ऐसा एक्स वाई वाई जेड नहीं मिला तो कह दो ट्रांजिटिव, काम खत्म। ठीक है, इन दोनों को अच्छे से बाद में फिर से करना है। अब जो भी ऑप्शन फिट बैठ रही होगी आप कह देंगे, ठीक है। अब आपको दोनों का ट्रांजिटिव सिमेट्रिक पता है तो जो भी ऑप्शन है वो आप कह देंगे। शाबाश, आगे चलो। एक और थोड़ा थ्योरेटिकल क्वेश्चन प्रूव करने वाला है, बट इसमें एक अलग एंगल है। देखो, consider a relation of whole number defined as this, x is less than equal to y square. Prove that reflexive है बट सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव नहीं है। इस सवाल का मेन पर्पस क्या है, ये सिखाना कि ये कैसे प्रूव किया जाता है that something is not symmetric और नॉट ट्रांजिटिव।
ऐसे वाले केस में, ऐसे वाले केस में देखो, अगर तो एलिमेंट वो पड़े हैं मेरे पास, मैं देख के बता देता हूं, बट यहां पे एलिमेंट नहीं पड़े हुए, राइट। होल नंबर पे डिफाइन किया गया तो इनफाइनाइट पेयर्स आएंगे, तो मैं ऐसे नहीं चेक कर सकता। तो फिर कैसे प्रूव करूं कि ये नॉट सिमेट्रिक है, नॉट ट्रांजिटिव है? अब ये सुनो। ओके, सबसे पहले रिफ्लेक्सिव को प्रूव करना है हमने। वो ये रिफ्लेक्सिव क्या होता है, हर एक बंदे को अपने आप से प्यार होना चाहिए, बाकी जो मर्जी हो जाए। Do you agree for for any a belonging to whole number a is less than equal to a square, yes और नो? तुम कोई भी ए ले लो होल नंबर, वो इसको सेटिस्फाई करता है कि ए जो है ए स्क्वायर से छोटा होगा या बराबर हो जाएगा, वन का स्क्वायर इक्वल टू वन होता है। Implies a comma a belongs to relation. तुमने कोई भी होल नंबर लिया, देखा कि वो अपने आप से रिलेटेड है, देयरफॉर रिफ्लेक्सिव। तो जब भी रिफ्लेक्सिव प्रूव करना है तुमने बस ये दिखा देना है कि ए कॉमा ए सेटिस्फाई करता है कंडीशन को। रिफ्लेक्सिव प्रूफ होना सबसे आसान होता है, जस्ट प्रूव कि ए कॉमा ए कंडीशन को सेटिस्फाई करता है। अब आता है नॉट सिमेट्रिक नॉट ट्रांजिटिव। सुनो मेरी बात, जब भी दिखाना है नॉट सिमेट्रिक, तुम्हें कुछ प्रूव नहीं करना है, तुम्हें एक काउंटर एग्जांपल देना है, यानी कि ऐसा ए बी देना है जिसके लिए बी ए ना हो, बस that's it. Not symmetric not transitive ये प्रूव नहीं किए जाते, इनके लिए एग्जाम्पल दिया जाता है, एग्जाम्पल से दिखाया जाता है, देखो यहां पे प्रॉब्लम है तो सिमेट्रिक नहीं होगा, यहां प्रॉब्लम है तो ट्रांजिटिव नहीं होगा। नॉट सिमेट्रिक, अरे बड़ा इजी है, आप कह सकते हो कि टू जो होता है वो लेस देन थ्री का स्क्वायर होता है, थ्री लेस देन फोर, फोर ले लो, फाइव ये लो। ऑफकोर्स एग्जाम्पल थोड़ा सोच के बनाना पड़ेगा आपको। Two less than equal to five square होता है, two less than equal to five square होता है, यस सर। इसका मतलब टू कॉमा फाइव आपस में बंधे हुए हैं, but do you agree five जो है टू स्क्वायर से छोटा नहीं है, यानी कि फाइव कॉमा टू रिलेशन में नहीं है। दे दिया आपने काउंटर एग्जाम्पल। आप काउंटर एग्जाम्पल कोई भी दे सकते हैं, ये तो मैंने एग्जाम्पल बनाया, कोई भी बना सकते हैं। तो टू जो है फाइव से रिलेट कर रहा है, बट फाइव टू से रिलेट नहीं करता। तो आपने ना खुद से सोचना कि ऐसे कौन सा ए बी है जो उसको सेटिस्फाई करता है बट बी ए सेटिस्फाई नहीं करता। ठीक, तो अभी जो मैं लिख रहा हूं आपको समझ एकदम से आएगा, बट हो सकता है आपको खुद सोचने में थोड़ा सा टाइम लगे। नॉट ट्रांजिटिव, नॉट ट्रांजिटिव का तुमको पता है, तुमको ए बी और बी सी देने हैं सच दैट ए सी ना हो। अब तो सबके तन मन में बस गया है, नॉट ट्रांजिटिव का एक ही जुगाड़ है, ए बी बैठा है, बी सी बैठा है, ए सी नहीं बैठा है। तो आ जाओ बना लेते हैं कोई एग्जाम्पल।
ओए होए, फाइव जो है less than equal to three का स्क्वायर होता है and three less than equal to two का स्क्वायर होता है। But do you agree five less than equal to two का स्क्वायर नहीं होता? Do you all agree? तो फाइव कॉमा थ्री है, थ्री कॉमा टू है, बट फाइव कॉमा टू नहीं है। मैं फिर से कहूं, ये चीज अभी आपको देखने में ठीक लगेगी, बट हाँ खुद सोचने में टाइम लगाना पड़ता है। तो आफ्टर सेशन आप ऐसे एक दो एग्जांपल खुद भी बना के देखना ताकि आप थोड़े एग्जांपल क्रिएट कर पाए। That's it. तो नॉट ट्रांजिटिव नॉट सिमेट्रिक हमेशा एग्जांपल से देना है आपने। लास्ट इज इक्विवेलेंस रिलेशन। इसमें कोई नई थ्योरी नहीं है, कोई भी रिलेशन जिसमें ये तीनों खूबियां हों उसको इक्विवेलेंस कहते हैं और कुछ भी नहीं। कोई भी रिलेशन जो रिफ्लेक्सिव भी हो, सिमेट्रिक भी हो, ट्रांजिटिव भी हो। तो this is not a new definition to be checked. यही तीन चीजें चेक करते हैं, अगर तीनों हो जाएं तो इक्विवेलेंस है और कुछ नहीं। फॉर एग्जाम्पल, ये लैंग्वेज वाला एग्जाम्पल है और इसको आप लैंग्वेज से ही प्रूव करेंगे। लिखने का तरीका मैंने अगली स्लाइड में लिखा, टेंशन मत लो, हम इसको ओरली प्रूव करेंगे पहले। टी वन टी टू क्या है? ट्रायंगल्स है। हम कहेंगे कि टी वन टी टू से रिलेट करता है अगर वो सिमिलर है। तो चलो एवरीबॉडी एग्रीज, क्लियरली रिफ्लेक्सिव है भाई, हर एक ट्रायंगल अपने तो सिमिलर होगा ही होगा। यस और no? T1 is similar to T1 obviously, therefore T1 comma T1 belongs to relation. Yes or no? हर एक ट्रायंगल अपने तो सिमिलर होता ही है। सिमेट्रिक, ऑब्वियसली सिमेट्रिक है। अगर T1 T2 के सिमिलर है तो ऑब्वियसली T2 T1 के सिमिलर भी होगा, तो सिमेट्रिक भी है। तो रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है। अब आता है ट्रांजिटिव। अरे ओरली कर लोगे, अगर T1 T2 के सिमिलर है एंड T2 T3 के सिमिलर है, डू यू एग्री T1 भी T3 के सिमिलर होगा? तो ये एक बहुत ही पप्पी सा एग्जाम्पल था, बस ये बताने के लिए कि इक्विवेलेंस के लिए आपको बस ये तीनों चीजें चेक करनी पड़ती हैं। तीनों हो जाएंगी तो मैं कह दूंगा इक्विवेलेंस है, नहीं होंगी तो कह देंगे नॉट इक्विवेलेंस, और कुछ भी नहीं। भावेश थोड़ा एवरेज सा ही है, थोड़ा गर्दन गले का काम, आगे देखते हैं बेटा। ये लिखने का तरीका बताया हुआ स्कूल में कैसे लिखना, ओके साफ साफ, ओके। अब ये थोड़ा सा बेटर क्वेश्चन आ गया। बेटर ऐसा नहीं कि इक्विवेलेंस का बेटर है, बट इसमें एक तो तीनों चीजों को प्रूव करने का प्रॉपर तरीका आपको दिमाग में रखना है, दूसरा इसमें एक चीज एक्स्ट्रा आ गई, ये इसके बारे में मैं अभी कमेंट करूंगा, ये इसका मतलब क्या है और इसको एक अलग तरीके से पूछा जा सकता है।
Find equivalence class, equivalence class of 3। तो इस पर मैं अभी कमेंट करता हूं, सबसे पहले सॉल्यूशन शुरू किया जाए। ये रिलेशन दिया हुआ है, कहते हैं प्रूव कर दो फटाफट कि इक्विवेलेंस है, मतलब रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव। एक बार चैट में फटाफट बता दो, do you agree? Clearly reflexive है। ए कॉमा ए इस कंडीशन को क्लियरली सेटिस्फाई करेगा। A minus A will be a multiple of 4, 0 is a multiple of any number. Clearly reflexive है, मैं लिख भी नहीं रहा हूं, मानते हो? हाँ। Do you agree? Clearly symmetric भी है। अगर a माइनस बी 4 का मल्टीपल है तो b माइनस ए भी 4 का मल्टीपल होगा, नेगेटिव मल्टीपल आ जाएगा, यस और नो। क्लियरली सिमेट्रिक भी है। इन चीजों को फटाफट ओरली कर रहा हूं अभी। वेरी गुड, रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है। ट्रांजिटिव हम लिख लेते हैं अब, आ जाओ, क्योंकि ट्रांजिटिव की थोड़ी प्रैक्टिस जितनी अच्छी हो जाए बेटर है। पहला स्टेप सबको पता है, let A B belong to relation and B C belong to relation, ये पहला स्टेप है। और जो एंड में चाहिए वो पहले ही लिख लो, A C belong to relation मुझे क्रिएट करना है, और इसका मीनिंग भी लिख लो ताकि पता हो कि किधर की ओर बढ़ना है। मीनिंग बना A minus C is multiple of 4, मुझे इधर की ओर जाना है। तो चलो भैया, घटिया सवाल, बिल्कुल घटिया, चैट में फटाफट लिख दो। A B belong to relation मतलब ए माइनस बी जो है 4 का मल्टीपल है, B C belong to relation मतलब बी माइनस सी 4 का मल्टीपल है। यार तुम्हें ए और सी में जाना है तो क्या करोगे, बी को खत्म कर दोगे, चाहे तो वैल्यू पुट कर दो चाहे ऐड कर दो। डू यू एग्री? चाहे तो वैल्यू पुट कर दो चाहे ऐड कर दो, बी को खत्म करना है बस, अपने आप तुम ए और सी में आ जाओगे। सबको समझ आता है कि ये टॉपिक अब बहुत इजी हो चुका है, ये बिल्कुल टेंशन दे ही नहीं सकता हमको। अब ये ऐड कर दो a minus C equal to 4 time K one plus K two, तो ए माइनस सी 4 का मल्टीपल है, वही मुझे प्रूव करना था, काम खत्म। अब एक छोटा सा पॉइंट है जो कि मेरी लैंग्वेज कंफ्यूज करती है। अगर कभी सवाल में ऐसा लिखा हो, एक इक्विवेलेंस रिलेशन हो और बोला हो फाइंड इक्विवेलेंस क्लास ऑफ 3, तो वो कह रहा है कि 3 से रिलेटेड एलिमेंट बता दो बस, ये मतलब है उसका। Am I clear? Find elements related to 3 लिखा है या फाइंड इक्विवेलेंस क्लास ऑफ 3 लिखा है, दोनों का सेम मीनिंग होता है, बस ये टर्म होती है इक्विवेलेंस क्लास, मतलब इससे जो जो एलिमेंट रिलेट कर रहे हैं वो बता दो। तो 3 से एलिमेंट कौन से रिलेट करेंगे यार, लिख दो यहां पे, ए को 3 ले लो चाहे बी को 3 ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, इक्विवेलेंस में आंसर सेम ही आता है, याद रखना हमेशा, क्योंकि सिमेट्रिक है ना, तो ए बी आएगा तो बी ए भी आएगा। तो इक्विवेलेंस में, अच्छा बच्चों को बड़ा इंटरेस्टिंग बात बता रहा हूँ, बच्चों के बड़ा डाउट होता है, सर जब उसने पूछा कि 3 से एलिमेंट कौन से रिलेट हो रहे हैं, तो वो ए को 3 कह रहा है या बी को 3 कह रहा है?
बेटा ये इक्विवेलेंस रिलेशन है, अगर ए बी आएगा तो बी ए बी आएगा, यानी कि तुम चाहे ए को थ्री ले लो चाहे बी को थ्री ले लो, आंसर में फर्क नहीं पड़ने वाला, तो जो मर्जी ले लेना, टेंशन खत्म। बड़े काम करते था ना, ये चीजें बहुत कंफ्यूज करती हैं बच्चों को। तो बस किसी को ले लो, मैं बी को थ्री ले लेता हूं, तो ए कॉमा थ्री रिलेशन में होना चाहिए, तो ए पूछ रहा है, यानी कि ए माइनस थ्री जो है फोर का मल्टीपल होना चाहिए। अब देख लो ए को क्या क्या ले सकते हो, ए को थ्री ले सकते हो, ए को सेवन ले सकते हो, ए को इलेवन ले सकते हो, आगे नहीं जा पाएंगे क्योंकि ट्वेल्व के आगे जा ही नहीं सकते। बिल्कुल सही, खटिया सवाल। अब तो पूरा खत्म हो गया टॉपिक ये। कोई बचा है क्या? एक आधा सवाल रखा होगा मैंने, एक आधा सवाल और देख ले थोड़ी और प्रैक्टिस हो जाएगी। ये आईआईटी में आया था, उसके बाद रिलेशन का काम खत्म और फंक्शन शुरुआत। आ जाओ, तो आज इसको चेक करें, क्या मैंने आगे एक स्लाइड रखा है फ्रेश? नहीं रख पाया, चलो कोई बात नहीं, यहीं पे देखो क्या ये रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव सब चेक करना है। चलो चेक करते हैं। रिफ्लेक्सिव three three six six nine nine twelve twelve, three three six six nine nine twelve आ गए। इसके अलावा जो मर्जी आ जाए फर्क नहीं पड़ रहा, रिफ्लेक्सिव तो है। चैट में बताओ क्या सिमेट्रिक है? सिक्स ट्वेल्व है बट ट्वेल्व सिक्स सिक्स ट्वेल्व है, ट्वेल्व सिक्स नहीं है, सिमेट्रिक तो नहीं है। ओके, अब आती है बात ट्रांजिटिव की। ट्रांजिटिव में अब सारे बच्चे ध्यान से देखेंगे, यहां तक तो कोई चिंता है नहीं, यहां से शुरू करेंगे। सिक्स ट्वेल्व, अब मैं देखूंगा ट्वेल्व से कुछ शुरू हो रहा है, अगेन यहां से देखना शुरू करना है, बट क्योंकि यहां पे तो पे, पेयर पेयर सेम सेम है तो टेंशन होगी नहीं। तो आगे देखो ट्वेल्व से कुछ आ रहा है, नहीं आ रहा, ये तंग नहीं कर रहा। थ्री नाइन शुरू से शुरू हो जाओ, पेयर पेयर सेम है तो टेंशन नहीं है। नाइन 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 है ही नहीं, पंगा नहीं है। थ्री ट्वेल्व शुरू से शुरू हो जाओ, सबको पता है ना इसका कोई पंगा नहीं है, सेम सेम कभी दुखी नहीं करेगा, कभी नहीं दुखी करेगा। थ्री ट्वेल्व कुछ ट्वेल्व से है नहीं है, कोई पंगा नहीं बेटा। थ्री सिक्स, सिक्स से ये है सिक्स ट्वेल्व, तो थ्री ट्वेल्व होना जरूरी है, वो बैठा हुआ है। ले भैया कहीं पे कोई दिक्कत नहीं आ रही, तो दिस इज ट्रांजिटिव। रिफ्लेक्सिव है, ट्रांजिटिव। एक बार चैट में लिख दो ट्रांजिटिव घटिया हो गया, अब चैट में लिख दो ट्रांजिटिव घटिया हो गया, अब कुछ नहीं बचा उसमें, लिख दो चैट में। घटिया हो गया, घटिया हो गया, घटिया हो गया, यस वेरी गुड, आयशा भाई घटिया यार, और मेरे ख्याल से खत्म हो गया। अब आ गया फंक्शन। ले भैया अब थोड़ा सा आपको थोड़ा संभलना पड़ेगा। पहले मैं फंक्शन को पढ़ने का तरीका बता रहा हूं, उसको देखना कैसे बता रहा हूं, वैसे ही पढ़ना जैसे बता रहा हूं, वरना तुम बहुत लड़खड़ाओगे। सुनो मेरी बात, फंक्शन जो है तीन जगह पे मेजरली कवर होता है, मेजरली तीन जगह पे। पहले इलेवेंथ में होता है जहां पे आप फंक्शंस वन पढ़ते हो बिगिनिंग में, फिर ट्वेल्थ में होता है जो अभी हम शुरू करने लगे, अभी शुरू करने लगे फंक्शंस, इसको फंक्शन टू भी बोल देते हैं कई बार। और फिर ट्वेल्थ में ही आगे चैप्टर आएगा application of derivative, application of derivative, जहां पे आप डेरिवेटिव को यूज करके इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग फंक्शन पढ़ोगे। इन तीन चीजों के बाद जाके फंक्शन पूरा खत्म होता है। And that is sufficient to make you understand कि क्यों बच्चों को फंक्शन की सॉल्विंग में दिक्कत आती है। मेरा पॉइंट समझ आ गया? क्योंकि जब वो यहां फंक्शन पढ़ के सॉल्विंग के लिए बुक उठाता है, बहुत जगह अटकता है, क्योंकि ये और ये वाले सवाल वहां बैठे होते हैं, क्योंकि बुक में सारे सवाल एक जगह दे देते हैं वो ऑब्जेक्टिव में। जब वो यहां पे करके उठाता है तो स्टिल वो थोड़ा बहुत तो कर पाता है, बट ये वाली कैटेगरी तंग करती है। यहां पे, यहां पे जाके वो पूरा फंक्शन सॉल्व करने के लायक बनता है। ठीक है, तो अब सुनो अकलमंदी क्या है। अकलमंदी ये है बेटा, till this, till this point solve only that content which is given by your coaching. अगर वेदांतु पे हो तो वेदांतु, अगर कहीं और तो कहीं और, given by your coaching. Reason being, coaching वाले जब कंटेंट देते हैं तो वो इस चैप्टर में वही क्वेश्चन डालते हैं जो इसके रेलेवेंट हैं, आगे के नहीं डालते। ऑब्जेक्टिव बुक में ऐसा कोई पैरामीटर नहीं होता, ऑब्जेक्टिव बुक में सब कुछ एक जगह रख देते हैं और जिसकी वजह से बच्चे फंस जाते हैं। ठीक, और बच्चों को एंड तक फंक्शन पे कॉन्फिडेंस ही नहीं आ पाता, क्योंकि वो डरते ही रह जाते हैं कि यार ये होता ही नहीं है, होता ही नहीं है, होता ही नहीं है। स्पेशली एक टॉपिक जो बच्चों की जान ले लेता है, रेंज। बोल दो जिसने भी थोड़ा बहुत कोचिंग ली है, कुछ भी लिया है, डू यू एग्री रेंज बहुत खून चूसता है। रेंज ऑफ अ फंक्शन बहुत बच्चों को तंग करता है। रीजन बीइंग वो रेंज को यहां से सॉल्व करने की शुरुआत करता है, बट यहां पे थोड़ा अटकता है क्योंकि थोड़ा रेंज यहां पे आता है, यहां पे अटकता है क्योंकि थोड़ा रेंज यहां पे आता है। तो रेंज अगेन एक फैला हुआ टॉपिक है, राइट। तो इस करके रेंज बहुत तंग करता है, right. Regarding range let me tell you, अगर रेंज तुमको तंग करता है, यूट्यूब पे सर्च मारना रेंज arvind kalia, तुम्हें वहां पे मेरा एक सेशन दिखेगा रेंज ऑफ अ फंक्शन, जहां पे मैंने करीबन करीबन 80 to 90% of variety of range जो यहां तक की जा सकती है वो कवर कर दी है। सिर्फ डेरिवेटिव वाला पार्ट नहीं उठाया क्योंकि बच्चे डेरिवेटिव अभी पढ़े नहीं होते। जितनी भी है, तुम कहोगे सर कितनी है, बेटा रेंज सुनो, रेंज कहां कहां पे आता है, रेंज फंक्शन में आता है, रेंज फिर सीक्वेंस सीरीज में आता है क्योंकि ए एम जी एम से मैक्स मिन वैल्यू निकलते हैं, रेंज फिर ट्रिग्नोमेट्री में आता है क्योंकि a sine x plus b cos x lies between minus root a square plus b square से plus root a square plus b square. Range quadratic में आता है क्योंकि क्वाड्रेटिक की रेंज होती है, तो बहुत जगह पे रेंज आता है। वो सारी वैरायटी ऑफ रेंज मैंने यहां पे एक सेशन में line by line, word by word proper से कैटेगराइज करके कवर कर दिया है। इस सेशन को जरूर देख लो, तुम्हारा रेंज का सारा दुख दर्द दूर हो जाएगा, वैरायटी बाय वैरायटी तुमको मिल जाएगी। सिर्फ एक वैरायटी जो डेरिवेटिव से होती है वो मैंने नहीं की वहां पे, क्योंकि बच्चों ने डेरिवेटिव पे पढ़ा नहीं होता इतना। इसके अलावा सारी वैरायटी कवर्ड है, सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे, समझ गए? तो वो जरूर देख लेना, बहुत हेल्प करने वाला है। अब शुरू करते हैं सेशन को, फंक्शन को। फंक्शन बेटा ये टॉपिक है आपके ट्वेल्थ के। पहले फंक्शन की टाइप्स आएंगी जो कि इलेवेंथ में समझी जाती हैं, one one many one onto into, हम थोड़ा सा रिकॉल कर लेंगे, और थोड़ी बहुत सॉल्विंग यहाँ ट्वेल्थ में आती है। अगेन ज्यादा सॉल्विंग इसकी बाद में आएगी जब तुम डेरिवेटिव सीखोगे। कंपोजिशन ऑफ फंक्शन एक कंप्लीटली न्यू टर्म है जो कि ट्वेल्थ में ही आती है। Inverse of a function again completely new term twelfth में ही आती है। फंक्शनल इक्वेशन कई बच्चे थोड़ा बहुत इलेवेंथ में पढ़ते हैं, कई ट्वेल्थ में पढ़ते हैं। मैं तुमको ये पूरे का पूरा ट्वेल्थ में पढ़ाऊंगा, राइट? तो जिन्होंने नहीं पढ़ा इलेवेंथ में टेंशन नहीं लेनी। तो ये तुम्हारा फंक्शन का सिलेबस है। लो सबसे पहले क्लासिफिकेशन ऑफ फंक्शन। मुझे बस इतना बता दो किस किस को फीका फीका, मतलब कुछ कुछ तो याद है। हाँ यार कुछ वन टू वन फंक्शन होता था, कुछ मैनी टू वन फंक्शन होता था, जिसको फीका फीका भी याद है चैट में बता दो। एक ऑन टू फंक्शन होता था और एक इन टू फंक्शन होता था। हमें बस इसका एक ब्रीफ रिकॉल की जरूरत है, हमें बहुत इन डेप्थ की जरूरत नहीं है, टेंशन मत लो, एक ब्रीफ सा रिकॉल चाहिए बस। हाँ सर वन टू वन होता था, कुछ मैनी टू वन होता था, फीका फीका तो यार पूरा याद है, वेरी गुड। तो सुनो मेरी बात, वन टू वन फंक्शन जब एक को एक से प्यार हो, खत्म बात। एक को एक से प्यार है, इसको इससे प्यार है, इसको इससे प्यार है, इसको इससे प्यार है, one to one function. Many to one, जब बहुत सारों को एक से प्यार हो जाए, इसको इससे प्यार है, इसको इससे प्यार है, इसको भी इससे प्यार है, many to one, many to one. Onto, सामने जितने भी थे, सामने जितने भी थे, हर एक को कोई ना कोई पसंद आ गया, हर एक को कोई ना कोई पसंद आ गया। सामने जितने भी थे हर एक को कोई ना कोई पसंद, हर एक किसी ना किसी का प्यार है, हर एक किसी ना किसी का प्यार है। इनटू यहां पे कुछ बदनसीब ऐसे रह गए जिनसे किसी ने प्यार नहीं किया, जिनसे किसी ने प्यार नहीं किया, ये इनटू है। बस मीनिंग याद आ गया, फटाफट बोल दो। तो सबको एक एक से प्यार है, सबको अलग अलग से प्यार है। यहां पे कुछ को एक ही से प्यार हो गया। यहां पे सामने जितने भी थे सभी किसी ना किसी का तो प्यार बन गए, यहां पे सामने कुछ बच गए, दैट्स इट, और कुछ भी नहीं। So one to one, many to one, onto, into, very good. इसमें से पहले हम थोड़े से सवाल इसके करेंगे, बिल्कुल थोड़े से ज्यादा नहीं करने क्योंकि ये टॉपिक डिटेल में आएगा एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में, बट यहां पे मैं थोड़े सवाल करवाऊंगा सो that आपका एक ना हल्का सा फिर से बेस बन जाए, हल्का सा बेस फिर से बन जाए, फिर हम थोड़े सवाल इसके भी करेंगे, ठीक है, और फिर आगे चलेंगे। तो आ जाओ भाई, ये मैंने बता ही दिया आपको। एक बार टर्म्स याद दिलाता हूं, टर्म्स ये पूरे का पूरा सामने की टीम को कोडोमेन कहा जाता है, बट वो जो किसी ना किसी के प्यार बन गए, जो किसी ना किसी के प्यार बन गए उसको रेंज कहते हैं। बस ये दिमाग में रखना, बच्चे रेंज से थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं, जो किसी ना किसी के प्यार बन गए उसको रेंज कह देते हैं। एक बच्चा बहुत टाइम से चीज बताना चाह रहा है, ले बेटा मैं बता देता हूं, तू दुखी ना हो। हाँ बेटा बिल्कुल सही कह रहे हो, वन टू वन फंक्शन को इंजेक्शन <laughs> इंजेक्शन कह दिया, इंजेक्टिव फंक्शन भी कहते हैं। ऑन टू फंक्शन को सर्जेक्टिव फंक्शन भी कहते हैं। Another name, many to one का कोई और नाम नहीं है, इन टू का कोई और नाम नहीं है। और हां, ऐसा फंक्शन जो वन टू वन भी है एंड ऑन टू भी है, ऐसे फंक्शन को बाइजेक्टिव फंक्शन भी कहते हैं। ये कुछ नाम है जो पता होने चाहिए, दिख जाते हैं बस, और की बात नहीं कि बट दिख जाते हैं, डरना नहीं। ठीक है जी, विक्की आनंदा जी खुश, happy. Bijective function, one one function और ऑन टू को कहते हैं। कितने जने देख पा रहे हैं कि ये जो है बाइजेक्टिव है, वन वन भी है, ऑन टू भी है। Tell me in the chat, one one भी है, ऑन टू भी है, देख पा रहे हो, ये बाइजेक्टिव भी है, this is bijective. Oh just little better but not great, शाबाश। तो एक ब्रीफ सा रिकॉल हमने कर लिया है, अब हम थोड़ा सवालों की ओर बढ़ रहे हैं, ठीक है, सवालों की ओर बढ़ते हैं। आ जाओ, नोटेशन मैंने बता दी है। अच्छा वो सबको फॉर्मल टर्म्स याद है ना?
इसका इमेज ये होता है। ये फॉर्मल टर्म सबको याद है? Tell me in the chat. इसका इमेज ये होता है। अगर एफ ऑफ ए बी आ जाए तो बी को कहते हैं इमेज ऑफ ए, ठीक है, और कोई बात नहीं, बस बाकी कोई टर्म नहीं बची। शाबाश। लो बेटा अब शुरू करेंगे मेजर मुद्दा। वन टू वन पहले चेक करेंगे, फिर मैं ऑन टू इंटू को चेक करेंगे। पहले one one many one, one one many one से पहले मुझे एक चीज बताओ, पहले ये हटे तो बताओ, पीछे आ, आ जा, सुनो मेरी बात। एक बच्चा कहता है सर प्री इमेज भी बता दो। यार तेरे को पता है तो फिर क्यों पूछ रहा है शेरा? बेटा अगर एफ ऑफ ए बी है तो ए का इमेज बी होता है और बी का प्री इमेज ए होता है, ठीक है। महाराज खुश, महाराज खुश रहो, क्या डिमांड, डिमांड बहुत करते हो तुम लोग। आ जाओ बेटा, जो मैं बताने लगा हूं अभी ये आइडियली एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में आता है डिटेल में, बट मेरी ये हैबिट है कि ये चीज मैं यहां पे जरूर सिखाता हूं क्योंकि ये चीज ऐसी है जो बिगिनिंग में बच्चों को कंफ्यूज करती ही करती है। तो जब ये चीज जो मैं बताने लगा हूं बच्चा सीधे एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में पढ़ता है तो वो हिल जाता है। तो मैं क्या करता हूं, एक बार पहले यहां बताता हूं, तो यहां पे उसको सिक्सटी सेवेंटी चमक जाता है, थर्टी फोर्टी डाउट रहता है। बट जब यही चीज अपनी सही जगह एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में आता है तो फिर वो रेपिटेशन आ जाता है और उस रेपिटेशन की वजह से उठ जाती है चीज, वो फिर पूरी समझ आ जाती है। सबको आइडिया क्लियर हो गया? हम जो करने लगे हैं वो थोड़ा सा आगे का है, बट सीख लो, आज सीख लोगे तो दो आ, महीने के बाद जब एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव आएगा पूरा कैंट मजा आएगा। आ जाओ। तो पहले बेटा मुझे ये बताओ, ये मान लो आ, टू है, ठीक है, एफ डैश, अगर तुमको कोई बता दे कि एफ डैश ना यहां पे पॉजिटिव है और एफ डैश यहां पे नेगेटिव है, तो क्या तुम आराम से इंटरप्रेट कर सकते हो कि जो फंक्शन का ग्राफ होगा वो कुछ ऐसा होगा, पहले ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा। Do you all agree? Do you all agree? अगर तुमको बता दे कि एफ डैश टू से पहले पॉजिटिव है और टू के बाद नेगेटिव है तो ग्राफ कुछ ऐसा होगा। अनंत बेटा टिल थ्री थर्टी, हाँ भाई बिल्कुल, क्योंकि जब भी एफ डैश पॉजिटिव होता है फंक्शन ऊपर की ओर जाता है और जब भी एफ डैश नेगेटिव होता है फंक्शन नीचे की ओर आता है। Do you all agree? In this case I can say ये जो हाईएस्ट पॉइंट है ये x two comma f of two होगा। Do you all agree? सबसे ऊपर वैल्यू टू पे आएगी फिर नीचे चली जाएगी। Do you all agree?
बिल्कुल ध्यान से सुनते रहो, बड़ी काम की बता रहा हूं। दूसरा केस, दूसरा केस, ये मान लो वन है, ये मान लो थ्री है, एफ डैश मान लो यहां पॉजिटिव है, यहां नेगेटिव है, यह पॉजिटिव है, एफ डैश। अब फंक्शन का ग्राफ कैसा होगा? सर जी पहले तो फंक्शन ऊपर जाएंगे। हाँ बेटा, आई होप यू अंडरस्टैंड, हम सिर्फ रफ ग्राफ बना रहे हैं, हम सिर्फ इतना देख रहे हैं फंक्शन ऊपर कहां जाएगा और नीचे कहां पे जाएगा। फंक्शन पहले ऊपर जाएगा, फिर नीचे आना शुरू हो जाएगा और फिर से ऊपर चला जाएगा। Do you all agree? Rough shape ऐसी होगी, जस्ट रफ शेप ऐसी होगी। Do you all agree? ये जो पॉइंट है ये होगा one comma f of one, one तक ग्राफ ऊपर जा रहा है, और ये पॉइंट होगा three comma f of three, three तक ग्राफ नीचे जा रहा है। मैं कहा यहां तक सबको क्लियर है? Yes sir. अब इससे पहले कि मैं लास्ट बताऊं जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसका यूज होने वाला है, डू यू ऑल एग्री ये फंक्शन मैनी टू वन है। यहां पे बहुत सारी वैल्यूज रिपीट हो रही हैं, पहले वैल्यू बढ़ रही थी फिर कम होनी शुरू हो गई, पक्की बात है मैनी टू वन फंक्शन है। Do you all agree? Jatin about one week more बेटा, अभी वन वीक लगेगा। Do you all agree this is many to one function? Certainly पहले वैल्यूज बढ़ती जा रही थी, फिर वाई कम होना शुरू हो गया। जब भी वाई रिपीट कर जाता है फंक्शन मैनी टू वन हो जाता है। अच्छा, do you all agree this is also many to one? Do you all agree this is also many to one? फटाफट सारा फोकस यहां पे, अभी कुछ और नहीं। बढ़ रहा था फिर कम हो गया फिर बढ़ता गया। जब भी वाई रिपीट हो जाएगा हम कह देंगे मैनी वन है। अब सबसे इंपॉर्टेंट केस, एफ डैश जो है हमेशा पॉजिटिव है, इज पॉजिटिव ऑलवेज। तो ग्राफ कैसा दिखेगा? ऐसा दिखेगा। Do you all agree? सिर्फ ऊपर ही जाता जाएगा, सिर्फ ऊपर ही जाता जाएगा। Do you all agree? अगर एफ डैश हमेशा पॉजिटिव है, देखो यहां पे था एफ डैश पॉजिटिव था, कहीं नेगेटिव था, कहीं पॉजिटिव, कहीं नेगेटिव, कहीं पॉजिटिव। अब मैं कह रहा हूं एफ डैश हमेशा ही पॉजिटिव है, एफ डैश हमेशा ही पॉजिटिव है, तो do you all agree function ऊपर ही जाता जाएगा। ये फंक्शन पक्के से वन वन होगा क्योंकि कोई वैल्यू रिपीट नहीं करेगी। Do you all agree? कोई वैल्यू रिपीट नहीं करेगी। मनन नो बेटा, सारा वाई बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा। अब अगर तुम मानते हो तो एक जवाब मुझे ये दो, अगर एफ डैश हमेशा नेगेटिव रहे, हमेशा नेगेटिव, हमेशा नेगेटिव मतलब हर जगह ही नेगेटिव है, जैसे कि एफ डैश आ गया माइनस थ्री, एफ डैश आ गया माइनस एक्स स्क्वायर, समझ रहे हो, हमेशा नेगेटिव, तो फंक्शन का ग्राफ कैसा होगा बेटा? हमेशा नीचे जाएगा। Do you all agree?
ग्राफ नीचे ही जाता जाएगा, नीचे ही जाता जाएगा, यानी कि y रिपीट नहीं कर सकता, यानी कि फंक्शन वन वन होगा। तो सच्ची सच्ची चैट में एक चीज बता दो, डू यू अंडरस्टैंड कि मैं डेरिवेटिव का साइन देखकर, listen to my words carefully, derivative का साइन देखकर एक रफ ग्राफ बना सकता हूं और वहां से बता सकता हूं कि मेरा फंक्शन मैनी टू वन है या वन टू वन है। आगे नहीं जा रहे, आ जाओ बेटा, एग्जाम्पल देखते हैं। यहीं पे कर रहा हूं, ध्यान से सुनो। आपने एक मेथड इलेवेंथ में किया था, f x one equal to f x two करके एक्स वन एक्स टू आ जाते हैं कुछ, वो इलेवेंथ का मेथड है। अब मैं ट्वेल्थ का मेथड सिखा रहा हूं, आ जाओ। मेरे को चेक करना था कि पहला फंक्शन क्या है, वन वन है, मैनी वन है। मैंने लिखा मेरा फंक्शन, मैंने निकाला derivative, derivative two. Do you all agree derivative की जो वैल्यू आई है वो ऑलवेज पॉजिटिव आई है? डेरिवेटिव के लिए ऑलवेज पॉजिटिव आई है? यस सर। तो ग्राफ ऐसा होगा। वैसे भी तुमको पता है कि ये लाइन है और लाइन तुमको वैसे भी प्लॉट करनी आती है, लाइन तुमको वैसे भी प्लॉट करनी आती है। तो ये बेटा वन वन है। बी पे आओ, ध्यान से सुनते रहो। डेरिवेटिव क्या है? y था मेरा x पावर फाइव, मैंने डेरिवेटिव निकाला, चलो d y by d x लिख लो या एफ डैश लिख दो, five x power four. Do you all agree it is always greater than equal to zero? Derivative की बात कर रहा हूं मैं, सिर्फ x इक्वल टू जीरो पे जीरो है, बाकी हर जगह पॉजिटिव है। Do you all agree? F dash जो आ रहा है सिर्फ जीरो पे जीरो आ रहा है, x को जीरो लोगे जीरो है, बाकी हर जगह पॉजिटिव है। रफ ग्राफ कैसा बनेगा? कुछ ऐसा होगा, पहले ऊपर जाता, ओ यार ऊपर जाता जाएगा, जीरो पे थोड़ा सा फ्लैट हो जाएगा क्योंकि जीरो पे डेरिवेटिव जीरो है, और फिर ऊपर चला जाएगा। डू यू एग्री ग्राफ ऐसा होगा? टेल मी इन द चैट. सिर्फ जीरो पे थोड़ा सा फ्लैट हो जाएगा, बाकी ऊपर ही जाता जाएगा। तो जब आपने y equal to x power five का ग्राफ बनाया, डू यू एग्री ग्राफ ऊपर जाता जा रहा है, जाता जा रहा है, जाता जा रहा है, it is one to one, one to one. Derivative के एक जगह, एक जगह जीरो होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। अगला एग्जांपल देखो, सी मेरा फंक्शन था एक्स स्क्वायर। बेटा अब ध्यान से देखना, ये इंपॉर्टेंट एग्जांपल है। जब मैंने डेरिवेटिव निकाला, डेरिवेटिव आया two x. Do you all agree f dash जो है ऐसा है? Do you all agree f dash ऐसा है? देखो देखो फिर डेरिवेटिव आया टू एक्स, एक्स को पॉजिटिव लोगे तो डेरिवेटिव पॉजिटिव है, एक्स को नेगेटिव लोगे तो डेरिवेटिव नेगेटिव है। तो फंक्शन का ग्राफ कैसा बनेगा सुनो, पहले डेरिवेटिव नेगेटिव है, ग्राफ नीचे जाएगा, जीरो के बाद ग्राफ ऊपर जाएगा। ये पॉइंट क्या होगा, zero comma f of zero, many to one, पक्के से मैनी टू वन है। एफ ऑफ जीरो की वैल्यू क्या है, जीरो, चाहे लिख भी दो। बात समझ आ गई? ये तरीका होता है डेरिवेटिव को यूज करके फंक्शन के नेचर पे कमेंट करना। यहां पे आपका बेस बन गया है। थोड़े से बच्चों को बहुत थोड़ा सा डाउट हो सकता है, डरना नहीं है, कॉमन है। ये चीज डिटेल में आएगी application of derivative after about three four weeks. वहां पे इसी चीज को फिर से उठाया जाएगा और फिर तुम ऐसे बिहेव करोगे और सर बहुत इजी है, घटिया चीज है, आ जाओ। सो हमने डेरिवेटिव से सीखा कैसे कमेंट करते हैं कि फंक्शन वन वन है या मैनी वन है। सवाल देखो, कमेंट करना था कि वेदर इट इज वन वन और नॉट. भैया ये रहा मेरा, अब देखो हम स्पीड बढ़ाने लगे हैं, कुछ भी नहीं, अब घटिया बन चुका है। हम निकालेंगे डेरिवेटिव, डेरिवेटिव आया टू एक्स माइनस फाइव। फिर देखेंगे कि डेरिवेटिव कहां पॉजिटिव है कहां नेगेटिव है। ये पॉजिटिव कहां पे आएगा, फाइव बाई टू के आगे पॉजिटिव आएगा, पीछे नेगेटिव आएगा। जैसे मुझे पता लग गया कि एफ डैश कहां पॉजिटिव कहां नेगेटिव, मैं एफ का रफ ग्राफ बना सकता हूं। तो इसका रफ ग्राफ कैसा बन जाएगा, सबसे पहले फंक्शन नीचे जाएगा और फाइव बाई टू के बाद फंक्शन ऊपर चला जाएगा। सर रफ ग्राफ ऐसा बनेगा। ये पॉइंट क्या है भैया, इसका x फाइव बाई टू है, फाइव बाई टू तक फंक्शन नीचे गया है और इसके बाद फंक्शन ऊपर, तो ये जो पॉइंट है ये फाइव कॉमा टू पे है, साथ में f of five by two. चाहो तो वैल्यू लिख दो चाहे मत लिखो, हमको वैल्यू से कोई मतलब नहीं है, हमको इतना पता है मैनी टू वन फंक्शन है, खत्म सवाल। देखो अगर मुझे एक शेप दिख गई ग्राफ की, ग्राफ की एक रफ शेप दिख गई तो मैं इजीली बता सकता हूं ग्राफ वन वन है या मैनी वन। पहले चैट में ये बताओ, सबको समझ आता है? ग्राफ की अगर एक रफ शेप पता लग गई तो मैं देखते ही बता दूंगा फंक्शन वन वन है या मैनी वन है। तो डेरिवेटिव को यूज करके मैं बस रफ शेप ही बना रहा हूं। जहां डेरिवेटिव नेगेटिव आ रहा है फंक्शन को नीचे लेके जा रहा हूं, जहां डेरिवेटिव पॉजिटिव आ रहा है फंक्शन को ऊपर लेके जा रहा हूं। बस जैसी रफ शेप बन जाती मैं बता देता हूं क्या। अगला सवाल देखो, एक और देखो। अब यहां पे इस, इससे पहले अगला सवाल देखो, पहले इससे पहले ये देखो, चेक इंजेक्टिविटी, क्यूबिक आ गया, कोई डर ही नहीं, हमको कौन सा डेरिवेटिव नहीं आता। ध्यान से देखना बेटा, अब एक क्यूबिक को चेक करने लगे हैं कि ये वन वन है या मैनी वन है। एक बच्चे का थोड़ा डाउट था, जिसका डाउट था अभी देखना बेटा, मैंने निकाला f dash six x square minus thirty x plus thirty six. चाहो तो सिक्स कॉमन निकाल लो, अंदर फैक्टर बन जाएंगे x minus two x minus three.
ओके, अब देखो एफ डैश कहां पॉजिटिव है कहां नेगेटिव है। लो जी, एफ डैश जो है सबको वेवी कर्व आता है, सबको वेवी कर्व आता है। एफ डैश ये है, डू यू ऑल एग्री? यहां पे एफ डैश पॉजिटिव है, यहां पे एफ डैश नेगेटिव है, यहां पे पॉजिटिव है। यस सर, इतना तो वेवी कर्व आता है। अगर कैरी बेटा आपको एफ डैश पता लग गया कि कहां पे नेगेटिव है कहां पे पॉजिटिव है, तो डू यू एग्री आप एफ एक्स का ग्राफ, रफ ग्राफ मजे से बना लोगे। सबसे पहले फंक्शन ऊपर जाएगा, डेरिवेटिव पॉजिटिव है, ऊपर जाएगा। फिर x इक्वल टू टू के बाद फंक्शन नीचे जाना शुरू हो जाएगा, नीचे जाएगा। फिर थ्री के बाद फंक्शन फिर ऊपर जाना शुरू हो जाएगा। लो जी, फंक्शन देखने में ऐसा है, बाहर में गई एग्जैक्ट शेप, रफ शेप ऐसी है, देखते बोल दूंगा it is many to one. पहले चैट में बता दो आगे नहीं जा रहे, अगर नहीं जा रहे आगे तो लिख दो हैश टैग वी एल ओ पी, नहीं जा रहे आगे तो चैट में लिख दो हैश टैग वी एल ओ पी। हम सिर्फ एफ डैश का साइन देख रहे हैं, वहां से एफ की रफ शेप बना रहे हैं, रफ शेप से ग्राफ के मजे तो आ ही रहे हैं, साथ में ये भी पता लग रहा है कि वन वन है या मैनी वन है। भाई शाबाश, गॉड ब्लेस यू। चैतन्य, आप कब से पढ़ रहे हो, आपको मतलब नहीं पता इसका भी? वीएलओपी का मतलब वेदांतु लर्निंग, ओ सॉरी पीछे वो सवाल था, हाँ यहां पे आओ, वेदांतु लर्निंग ओवर पार्ट। ग्रेसिम बेटा वेवी कर्व, बेटा वेवी कर्व आप अगर ट्वेल्थ में तो आपको पता होगा, अगर नहीं पता तो आप ट्वेल्थ में नहीं हो, छोटे हो अभी, आपको वेवी कर्व मेथड सीखना है, वहां से साइन पता लगते हैं बेटा। आ जाओ, ये जो डेरिवेटिव का मेथड बताया मैंने, इसका एक दिक्कत है, दिक्कत बोले तो एक जगह ऐसी है जहां पे ये नहीं लगा सकते। एक दिक्कत है, दिक्कत क्या है, एक जगह ऐसी है जहां पे ये नहीं लगा सकते, मतलब नहीं लगाना, वो है ये। अगर आपका फंक्शन किसी जगह पे अनडिफाइंड हो रहा है तो ये मेथड नहीं लगाना। अगर आपका फंक्शन किसी जगह पे अनडिफाइंड हो रहा है, जैसे यहां पे ये फंक्शन थ्री पे अनडिफाइंड हो जाएगा, वहां पे मेथड नहीं लगाना। ये मैंने लिखा है आगे, रुको, अगर लिखा तो मैं नहीं लिखता ना, मैं लिख देता हूं, नहीं लिखा हुआ ना, लिख देता हूं। Don't use f dash method if f x is undefined at some x. Idea clear?
इसके रीजन में हम घुसेंगे जब हम एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव ढूंढेंगे कि यहां पे ये मेथड क्यों नहीं लगाना, ठीक है। इसका रीजन समझने की कैपेसिटी आप में आएगी जब आप एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव को पढ़ेंगे, जहां पे ये चीज डिटेल में आने वाली है। अभी एक बार चैट में सारे बोल दो, सबको पता है ना, यहां पे सिर्फ मैं तुम्हारा बेस बना रहा हूं। चैट में बता दो सर पता है, गेमर आप भी बता दो, सबको पता है ना, यहां पे मैं सिर्फ तुम्हारा एक बेस बना रहा हूं जो कि एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में जाके तुमको इतनी हेल्प करने वाला है कि तुम्हारे लिए वो चैप्टर घटिया चैप्टर बन जाएगा। शाबाश, वेरी गुड। तो बस इसका ध्यान रखना, ठीक है। तो ऐसी जगह पे नहीं लगाना, रीजन अभी आएगा सही टाइम पे। सर अगर नहीं लगाना फिर क्या करेंगे? बेटा नहीं लगाना फिर बेसिक मेथड पे जाओ, let f x one equal to f x two, ये सबको याद है, ग्यारहवीं में सीखा था। F x one equal to f x two लेके शुरू हो जाते हैं। अगर तो x one equal to x two आ जाए तो वन वन कह देते हैं, अगर कुछ और आ जाए तो मैनी वन कह देते हैं, तो कुछ मैनी वन कह देते हैं। इसको क्रॉस क्रूस मल्टीप्लाई करो तो यहां से x one equal to x two आ जाता है, सब कट पिट जाता है, कट पिट के सारा x one equal to x two आ जाता है, हेंस इट इज वन वन। तो वन वन का हमने एक मेजर कैटेगरी कवर किया। पॉइंट सिर्फ ये समझा कि डेरिवेटिव को यूज कैसे करना है। गेमर अब बोल भी दो बेटा, डाउट क्या है, यूज कैसे करना है, और एक ऐसी सिचुएशन जहां पे यूज नहीं करना है, ये बताया मैंने आपको, ठीक। ओके, अब आते हैं आगे ऑन टू इनटू पे, ऑन टू इनटू पे, शाबाश। अब सुनो ऑन टू इनटू, ये लास्ट कैटेगरी आ गई, इसके बाद फिर आज की क्लास खत्म होगी, दस पंद्रह मिनट और लगेंगे बस। एड, हाँ बेटा ये सब कोर्स प्रणीत वो भी कर सकते हैं, प्रणीत कोई प्रॉब्लम नहीं थी, वो भी कर सकते थे, ठीक। Please repeat number of classes है बेटा, मैं आपका पॉइंट नहीं समझा, आ जाओ। सो <laughs> और सुनो ऑन टू इनटू, पहले तो ऑन टू का मतलब याद कर लेते हैं। यहां पे जितने भी लोग थे वो किसी ना किसी का प्यार बन गए, किसी ना किसी का प्यार बन गए, उसे कहते हैं ऑन टू, ठीक है। ये तो है समझने वाली भाषा। अब सुनो याद क्या रखना है, एक चीज याद कर लोगे ना जिंदगी में ऑन टू इनटू में कंफ्यूजन नहीं आएगी बेटा। Function is onto if range is equal to codomain. बेटा पी जाओ, जब भी सवाल आएगा ऑन टू इनटू का, तुमने एक ही कंसेप्ट लगाना है, range equal to codomain. Munil बेटा you don't need to do that बेटा, डिस्क्रिप्शन में लिंक पे आप दबाओगे ना वो ऑटोमेटिकली लग जाता है, ठीक है। यहां पे आओ, रेंज इक्वल टू कोडोमेन और कुछ भी नहीं।
यहां पे एक दिक्कत आ गई, सुनो मेरी बात, एक दिक्कत आ गई। डू यू एग्री? ये डेफिनेशन पढ़ते ही we realise onto into के सवालों में रेंज पे बहुत ज्यादा डिपेंडेंस आने वाला है। Do you all agree? Onto into के सवालों में रेंज पे बहुत ज्यादा डिपेंडेंस आने वाला है। अगर मुझे रेंज निकालनी नहीं आती भैया, ये टॉपिक गया, ये टॉपिक पूरा ही गया, क्योंकि टॉपिक की डेफिनेशन ही रेंज पे है। यस शेख बेटा, यस, गॉड ब्लेस यू। तो इसीलिए मैंने आपको बिगनिंग बताया था, फिर बता रहा हूं, यूट्यूब पे जाके सर्च मारना रेंज अरविंद कालिया, आपको एक सेशन दिखेगा जहां पे एक सेशन में मैंने रेंज की सारी वैरायटीज को स्टेप बाय स्टेप कवर किया हुआ है, देख लो। अभी भी मैं कुछ क्वेश्चन करवाऊंगा, अगर तो आपने रेंज पहले वो, वो सेशन देखा हुआ है तो आपको वो सवाल बहुत घटिया लगने वाले हैं, पर अगर उन सवालों में आपको दिक्कत आ रही है, मतलब आपको रेंज में दिक्कत है, तो उस सेशन को देख लेना। Only one session and I have covered all the varieties of range. ठीक है, सिर्फ रेंज स्पेस देके अरविंद कालिया, बस ये लिखना है, ऊपर ही आ जाएगा। आ जाओ बेटा, सवाल एक एक करके उठाते हैं। पहला सवाल सुनो मेरे ध्यान से बात, एफ दिया हुआ ये डिफाइंड एज दिस, चेक करो कि ऑन टू इनटू क्या है। सुनो मेरी बात, जब भी ऑन टू इनटू की बात आएगी आप पहले लिखेंगे कोडोमेन रेंज, ऐसे लिख दोगे, फिर दोनों की वैल्यू लिखोगे। अगर वैल्यू सेम आ गई ऑन टू, सेम नहीं आई इनटू। इसकी वैल्यू मुझे डायरेक्टली पता है वन टू इंफिनिटी, उसकी वैल्यू मुझे निकालनी पड़ेगी। क्या मैं निकाल सकता हूं? यस, मेरा फंक्शन बहुत ही आसान है, एक्स स्क्वायर प्लस वन। वो चैट में बता दो, मानते हो, मानते हो ना, ये तुमको बताने की जरूरत नहीं है कि x square plus one greater than equal to one है, तो रेंज जो है वो आती है क्लोज्ड वन से इंफिनिटी। एक्स को चेंज करते रहेंगे, इसकी वैल्यू वन से इंफिनिटी में आएगी। इतना तो मानते हो ना, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही। तो बेटा ये दोनों क्या आ गए, सेम, सेम मतलब ऑन टू, काम खत्म, आंसर इज ऑन टू। पहला सवाल घटिया सवाल, आगे आ जाओ। यस, ऑन टू को सर्जेक्टिव भी कहते हैं, ऑन टू को सर्जेक्टिव भी कहते हैं। सेकंड, फिर से लिखा codomain and range. Codomain की वैल्यू दी हुई है minus one to one, range हमें निकालना पड़ेगा, रेंज हमें निकालना पड़ेगा। लो भैया, सबको याद है इसकी रेंज निकालने का बेसिक मेथड नहीं याद है तो जो सेशन मैंने अभी बताया वो जरूर देख लो, ठीक है। बहुत स्टैंडर्ड मेथड था, x को y में लिखते थे तो x square y plus y equal to x square minus one, तो x स्क्वायर के साथ आ गया y minus one minus one minus y, तो x आ गया plus minus minus one minus y upon y minus one.
Standard basic method of finding range of any expression. तो यहां पे बेटा ये आ गया, फिर लिखते थे x will be defined if, भैया x defined कब होगा, जब ये अंदर की चीज, अंदर की चीज greater than equal to zero, अंदर की चीज greater than equal to zero है तो ही x defined होगा। अगर ये नेगेटिव हो गया रूट अनडिफाइंड हो जाएगा। रेंज का सबसे बेसिक सवाल, basic method, values of y for which x is defined, this is the method. तो मैंने यहां से वो y निका, वो y निकालना है जिसके लिए x defined हो, वो मेरी रेंज होती है। तो x को लिखा y में, value of y for which x is defined, that is my range. तो बेटा एक बच्चा कह रहा है सर समझ नहीं आया, बेटा प्लीज रेंज का वन शॉट देखो, आपको रेंज नहीं आती। अबे रेंज दिक्कत है बेटा, वो इलेवेंथ में कवर्ड है पूरी। आपके लिए मैंने सेशन किया है रेंज, अरविंद कालिया लिखो यूट्यूब पे, आपको सेशन दिखेगा, सारे के सारे रेंज के मेथड मैंने वहां स्टेप बाय स्टेप करवाए हैं। प्लीज उसको देखो, जब तक रेंज नहीं पढ़ोगे ये ऑन टू इंटू आएगा ही नहीं। ओके, सो पहले माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया और फिर लगाया वेवी कर्व, तो वेवी कर्व से ये आ गया माइनस वन से लेके वन तक। क्या मेरी कोड में यही है? ओ हो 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 हो, थोड़ा सा फर्क आ गया, देख पा रहे हो, थोड़ा सा फर्क आ गया। ये minus one to one closed है और ये माइनस वन पे क्लोज, वन पे ओपन है, इनटू आएगा आंसर। रेंज और कोडोमेन सेम नहीं है। एक बार चैट में ना लिखो, जिस जिसने रेंज नहीं पढ़ी हुई अच्छे से, फटाफट चैट में लिखो सर जी आज ही रेंज वाला सेशन देखेंगे। फटाफट चैट में बोल दो, आज ही रेंज वाला सेशन देखेंगे, फटाफट बोलो चैट में। जब तक नहीं देखोगे बेटा ये टॉपिक तुम्हारा खून चूस लेगा, तुम्हें छोड़ेगा नहीं। दे बोल दो, जिसने से रेंज नहीं की हुई, जिसने किया आती है वेरी गुड, जिसने नहीं की ना बोल दो आज ही रेंज वाला सेशन देखेंगे। आज देख लो बेटा, रेंज के सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे, सारी वैरायटी मैंने कवर की वहां पे, वो भी स्टेप बाय स्टेप। शाबाश। और नहीं पढ़ी है ये मत बोलो, बोलो आज ही देखेंगे, बोलो शाबाश, आज ही देखेंगे सेशन। मैं तुम्हें एक बार दिखा भी देखता हूं, आप यूट्यूब पे जाओगे ना बेटा, यहां बस लिख दो ऐसे रे, ये रेंज अरविंद कालिया, जैसे ही रेंज अरविंद कालिया लिखोगे ना यहीं पे आ जाएगा। ये वाला सेशन बात कर रहा हूं मैं, JEE main 2021 range of function one shot, एक शॉट में सारे रेंज के वैरायटी कवर किए गए हैं। ये देख लेना, जिंदगी में आराम हो जाएगा रेंज को लेके। मतलब एक एक वैरायटी अलग अलग, मिक्सचर नहीं किया। ये पढ़ाया ही मैंने ऐसे है यहाँ पे जैसा बच्चा बिल्कुल बेसिक जानता है और वो सीख रहा है कि रेंज निकालते कैसे हैं, तो एक एक मेथड को कैटेगराइज करके अलग अलग कैटेगरी बिल्कुल बना के इसको बनाया गया है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी समझने में, ठीक है। ओके ऋषभ, सो ये इंटू हो गया। अब आगे चलते हैं सवाल, चलो ही चलो ही चलो ही। ओके अगला सवाल, ये mod of three sine plus four cos x, फिर से सवाल ऑन टू इंटू का है तो आप कोडोमेन लिखेंगे, रेंज लिखेंगे, और इसकी जो अगला सवाल आने वाला है ना बेटा, इससे अगला सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग है, मैक्सिमम बच्चे पागल हो जाते हैं, सवाल बहुत ईजी है, तो देखते हैं कि तुम मुझे सही जवाब दे पाते नहीं दे पाते अगले सवाल का। कोडोमेन तो बेटा दी हुई है जीरो टू फाइव, रेंज भैया निकालनी पड़ेगी, तुम सबको ये रिजल्ट पता है ना, three sine plus four x, अगर नहीं पता है मुझे मत बताना बेटा, मैं यहीं पे गिर जाऊंगा, इतना इतना बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा बेटा मैं। Three sine x plus four cos x, a sine plus b cos lies between minus of root a square plus b square से लेके plus root a square plus b square, सबको पता है ना basic result, lies between minus root a square plus b square, five आ गया, से लेके plus root a square plus b square plus five, पता है ना, पता है ना, ओ शुक्र है शुक्र है, गॉड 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 गॉड। अब बहुत प्यारी बात, जितने भी ट्वेल्थ के बच्चे हैं वो तो पक्का कंफ्यूज नहीं होंगे जो मैं अभी स्टेप लिखने लगा हूं। अगर कोई इलेवेंथ का बैठा है उसको थोड़ी दिक्कत आ सकती है, ठीक है। मोनिल आप जो कह रहे हो सही है, बट वो सिर्फ अपवर्ड के लिए है, डाउनवर्ड के लिए अलग हो जाता है। एक चीज है जो माइनस फाइव से फाइव के बीच में है, तो उसका मॉड कब कहां पे लाई करेगा, tell me in the chat. तुम्हारे आंसर से मुझे पता लग जाएगा कितने बच्चे ग्यारहवीं के कितने बारहवीं के बैठे हैं। एक चीज अगर माइनस फाइव से फाइव के बीच में है तो उसका मॉड कहां से कहां तक होगा, देखिए जरा। टेंथ का बच्चा बैठा हुआ है, टेंथ का, <laughs> शाबाश, ठीक है ठीक है, okay Sanchit, God bless you. Maximum बच्चे ट्वेल्थ के ही हैं, सही बता रहे हैं, जीरो से फाइव। बच्चे क्या करते हैं, सर फाइव से फाइव, सर यहां भी मॉड लो यहां भी मॉड लो। अरे एक चीज है माइनस फाइव से फाइव तक जा रही है, जब इन सारे वैल्यूज के मॉड लोगे तो मिनिमम वैल्यू जीरो पे आएगी, जीरो का मॉड इज जीरो, और मैक्सिमम वैल्यू आएगी फाइव और माइनस फाइव पे, फाइव का मॉड भी फाइव, माइनस फाइव का मॉड भी फाइव, शाबाश। तो एक चीज अगर माइनस फाइव से फाइव है उसका मॉड जीरो से फाइव, तो आपकी रेंज, रेंज आ गई जीरो से फाइव। भैया आपकी कोड में और रेंज आ रही है सेम, माता रानी की पूरी कृपा है, तो आंसर आ गया ऑन टू। अब तक तुमको एहसास हो गया ना, onto into is the game of range.
ये सवाल, अच्छा ये नहीं, सॉरी, ओ इससे अगला है वो जिसकी मैं बात कर रहा था, जिसमें मजा आने वाला है, जहां तुम डरने वाले हो, वो अगला सवाल है, सॉरी इसके बाद आएगा। यार ये सवाल ना मैंने रख दिया क्योंकि आ, कुछ सवाल ऐसे होते हैं जहां पे कोई मेथड नहीं लगाना होता, बस बेसिक सी अकल दिखानी होती है, बस बेसिक सी अकल। जैसे कि ये सवाल कहता है check whether the following function is onto और इनटू। ऑन टू है या इनटू है। अब डोमेन नेचुरल है, को डोमेन नेचुरल है, ओके को डोमेन नेचुरल, रेंज, भैया रेंज तो निकालनी पड़ेगी। अब आगे बात इसकी रेंज कैसे निकालें, समझ रहे हो, इसकी रेंज निकाले कैसे यार? Don't you think, tell me the chat, don't you think मेरे इनपुट्स नेचुरल नंबर है, यानी कि वन टू थ्री फोर, तो क्यों ना मैं आउटपुट्स सीधे ही निकाल लूं, वहीं से पैटर्न दिख जाएगा, यस और नो। एफ ऑफ वन क्या होगा, इनपुट ऑड है तो यहां से आंसर आएगा one plus one by two, that is one. F of two क्या है, इनपुट इवन है तो यहां से आंसर आएगा two by two one. F of three क्या है, ऊपर से आएगा three plus one by two. F of four क्या है, नीचे से आएगा यहां से फोर बाय टू। देख पा रहे हो, you do not need any method. F of one one है, एफ ऑफ टू वन है, एफ ऑफ थ्री टू है, एफ ऑफ फोर टू है। वन वन आ रहा है, फिर टू टू आ रहा है, फिर थ्री थ्री आएगा, फिर फोर फोर आएगा। देख पा रहे हो रेंज क्या आ जाएगी यहां से, पैटर्न से पता लग रहा है मेरी रेंज आ जाएगी सारे natural number. Do you all agree? सारे नेचुरल नंबर मेरी रेंज आ जाएगी। वन आएगा रेंज में, टू आएगा रेंज में, फिर थ्री आएगा रेंज में, फिर फोर आएगा रेंज में, सारे नेचुरल नंबर मेरी रेंज में आएंगे। रेंज और कोडोमेन सेम आ गई, ऑन टू। उसने पूछा नहीं है बट मुझे चैट में बता दो ये फंक्शन वन वन है या मैनी वन है। उसने पूछा नहीं है बट मुझे तुम बता दो ये फंक्शन वन वन है या मैनी वन है। Yes Monil, you are right, बिल्कुल मोनिल सही कह रहे हो। उसने पूछा नहीं बट डू यू एग्री ये फंक्शन मैनी टू वन है। हाँ सर दिख रहा है, वन और टू को वन से प्यार हुआ है, थ्री और फोर को टू से प्यार हुआ है, तो बहुत जनों को एक एक से प्यार हो रहा है, क्लियरली मैनी टू वन है। ओए होए होए होए, ये था वो सवाल जहां मैं कह रहा था बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं। मोनिल जो तुम पूछ रहे थे वो बेटा उसकी जरूरत भी आ गई। पहले सवाल पढ़ो। <laughs> कहता है f is from real to S defined by this is an onto function, then S must be. बच्चे कंफ्यूज क्या होते हैं, सर यहां तो कुछ कोड में नहीं पूछ ली, अभी तक जितने हमने सवाल किए उसमें हम रेंज निकालते थे, यहां तो कोड में पूछ रहा है वो। यस और नो?
Okay gamer, okay. So भैया मेथड रिमेन सेम, बस डरना नहीं है, लैंग्वेज अब बिल्कुल सही। मैं यहां पे लिखूंगा कोडोमेन, यहां लिखूंगा रेंज। कोडोमेन क्या दी हुई है? एस। रेंज मैं निकालूंगा भैया, क्वाड्रेटिक की रेंज तो बचपन से निकालते आ रहे हैं, अभी अभी मोनिल ने भी रेंज निकाली। तो what is the range of this quadratic? X square minus five x plus six. भैया रेंज होती है अपवर्ड के लिए minus d by four a से लेके इंफिनिटी, याद है ना, अपवर्ड क्वाड्रेटिक है तो सबसे छोटी वैल्यू आएगी minus d by four a, सबसे ऊपर जाएगा इंफिनिटी। तो ये क्या आ गया, ये बन जाएगा माइनस वन बाय फोर से लेके infinity. Do you all agree? अगर ये फंक्शन ऑन टू है, कहां गया, ऑन टू है, then codomain and range must be same. Tell me in the chat. Then codomain and range must be same. तो आपको S का वैल्यू पता तो है। एक चीज देख पा रहे हो, निकालना अभी भी तुमको रेंज ही पड़ा, निकालना अभी भी रेंज को ही पड़ा, रेंज ही निकालनी पड़ेगी। जितने भी ऑन टू टू के सवाल आएंगे रेंज ही निकालनी पड़ेगी। सवाल को तोड़ मरोड़ के डिफरेंट एंगल से पूछेगा, बट मुद्दा सारा रेंज का आएगा। शाबाश। सो विद that आज का सेशन हुआ खत्म। अब थोड़ा सा आपको सब्सक्रिप्शन का बता देता हूं, जो कि मैं सेशन की बिगिनिंग में नॉर्मली नहीं बताता, मुझे होता है पहले मुद्दे पे आए पढ़ाई के, इस मुद्दे को सेशन के एंड पे देखेंगे। डीपीपी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जरूर कर लेना। रेंज ऑफ फंक्शन का जो मैंने वन शॉट बताया आपको, वो जरूर देख लो, उसमें सारी वैरायटी कवर्ड है। जिसको रेंज आती है वो भी देख लो, ठीक है। Yunus, yes you are right, we can do that. अब आते हैं बेटा यार, अच्छा सुनो मेरी बात यार, ये मैं आपको हर बार बताता हूँ, कोई नई बात नहीं, जो नए बच्चे होंगे उनके लिए शायद पहली बार होगा। मेन मुद्दा क्या मैं क्यों बताता हूँ, रीजन बीइंग इस मोमेंट पे स्पेशली देखो, जब ये थोड़ा अगस्त सितंबर टाइप आ जाएगा ना, फिर मैं ये बताना कम कर दूंगा, क्योंकि तब तक मैक्सिमम बच्चे डिसाइड कर चुके होते हैं। इस समय ना बच्चे डिसाइड ही नहीं करते और अपना टाइम बहुत वेस्ट कर देते हैं इस चक्कर में। इस चक्कर में तुमको मैं हर क्लास में बता रहा हूं, please make sure you do not you know remain indecisive, ठीक है। So I am just helping you to take a better decision. If you are thinking of online coaching, nothing better than Vedantu is there. So do not think of anything else unnecessarily. Don't waste your time. I'm telling you by experience, I have seen all the things, online, offline, different online. Vedantu actually is a very mature system. ठीक है, I am myself working with Vedantu from last about 3-4 years now. ठीक है, so do not think anything else. Time मत वेस्ट करो अपना, indecisive मत रहो. Best classes you will get it, and that too also on the platform which is designed by Vedantu itself. इनका जो प्लेटफॉर्म है, अभी दिखाता हूं मैं आपको सेशन, प्लेटफॉर्म खुद बनाया गया है, इसमें कोई भी थर्ड पार्टी चीज़ें नहीं होती जिसका कि प्रॉब्लम्स कभी आती नहीं, और बहुत ज़्यादा ब्यूटिफिकेशन एंड बहुत ज़्यादा गेमिफिकेशन टाइप्स के एलिमेंट रहते हैं। बच्चों को एंकरेज करने के लिए अलग अलग चीज़ें भी की जाती हैं। तो एक बहुत स्ट्रॉन्ग इसका प्लेटफॉर्म है। पोस्ट क्लास कंटेंट, जो बच्चा भी लॉन्ग सब्सक्रिप्शन लेता है उसको पूरा post class content hard copy में प्रोवाइड होता है। तत्वों का बुकलेट, इसके जो बुकलेट्स होते हैं बेटा, आपको अभी बुकलेट्स मिलेंगे और असाइनमेंट्स मिलेंगे। असाइनमेंट होता है DPP, हर एक सेशन का असाइनमेंट और हर एक चैप्टर का एक बुकलेट तत्व होता है। तत्व में चार लेवल की एक्सेस होती है, exercise one two three four, covering everything. And this is a content which you will do during your syllabus. Once the syllabus is over and revision start, उसके लिए अलग से मटेरियल होता है। रीजन बीइंग रिवीजन की रिक्वायरमेंट अलग होती है, जब पढ़ते हो पहले वो रिक्वायरमेंट अलग होती है, एंड टेस्टिंग अलग से होती है। सिलेबस के बाद टेस्टिंग भी इंक्लूड है। तो आप जो ये सब्सक्रिप्शन लोगे इसमें आपका पूरा कोचिंग चलेगा, फिर रिवीजन होगा, रिवीजन में इलेवंथ का रिवीजन भी होगा, उसके बाद प्रॉपर टेस्टिंग और डिस्कशंस होंगी, राइट। ये पूरा एक सिस्टम है प्रॉपर, और इसमें ऐसा नहीं कि टीचर की विल पे कुछ मैं चेंज कर दूंगा, एक सिस्टम है जो रिजल्ट आता, जो रिजल्ट लेके आ रहा है इतने टाइम से, वो एक सिस्टम फॉलो किया जाता है पूरे का पूरा। फोर्टनाइटली यहाँ टेस्ट होते हैं, मेन पैटर्न, एडवांस पैटर्न, ठीक है। एंड डाउट ऐप आप यूज करते हो क्लास के बाद डाउट सॉल्व करने के लिए, या बच्चे अपने ग्रुप भी बना लेते हैं, टीचर्स को कई बार इंक्लूड कर लेते हैं उसमें, तो वहां पे भी डिस्कशंस हो जाती हैं। एंड इन क्लास जो टीचर पढ़ा रहा है वो तो डाउट लेता ही है आपके साथ में बहुत सारे टीचर बैठे होते हैं सिर्फ डाउट ही लेने के लिए। It is like I am teaching and four five teachers are sitting around you, जिससे आप अपने डाउट पूछते जाते हो साथ साथ में, right. This is something which I actually appreciate a lot in online coaching, क्योंकि ऑनलाइन कोचिंग में कहीं ना कहीं वो डाउट का डर रहता है। ऑफलाइन में तो आप ऐसे पूछ लेते हैं सर, ऑनलाइन में अब एक टीचर पढ़ा रहा है, बच्चे मान लो बैठे सौ आगे, वो पूछने में दिक्कत आती है, राइट। तो यहाँ पे क्या है, बहुत सारे टीचर क्लास में बैठे होते हैं जो बच्चे के डाउट ले रहे होते हैं। Normally four to five class teachers रहते हैं क्लास में सिर्फ डाउट्स टैकल टैकल करने के लिए, ताकि किसी के डाउट ना रह जाए। Yes Pranav, yes that is confirmed news बेटा, ठीक है। एंड ऑफ कोर्स टाइम आने पे पीटीएम होती है whenever required, so that आपको भी रहे कि हाँ यार पढ़ना है, गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। So this is what everything about Vedantu subscription. Classes कैसी होती, कंटेंट कैसा होता है, टेस्ट कैसा होता है, डाउट कैसे लिए जाते हैं, everything. And multiple micro course, जैसे मैं कहता भी हूँ माइक्रो कोर्स, uh, मैंने कहा था मैं भी लॉन्च करूंगा। मेरा इलेवंथ का माइक्रो कोर्स तो मैंने लॉन्च कर दिया है, ट्वेल्थ का मैं थोड़ा टाइम ले रहा हूँ, मेरा गला भी पूरा ठीक नहीं हुआ है, तो ट्वेल्थ का शायद मैं विद इन आफ्टर वन या टू वीक्स लॉन्च करूंगा। इलेवंथ का मैंने लॉन्च कर दिया है। आप में से अगर कोई इलेवंथ का बैठा हुआ है, गॉड ब्लेस you Monil बेटा, तो आ, आप अपकमिंग माइक्रो कोर्स में देखना मेरा लॉन्च हुआ है algebra and trigonometry foundation one, ठीक है। तो जिसका वो वीक है वो आप लगा सकते हो। ओके यश, ट्वेल्थ का अभी मैं लॉन्च करूंगा आफ्टर अबाउट वन टू वीक्स, ठीक है। तो आप जब सब्सक्रिप्शन लेंगे ये आपको फ्री एक्सेस मिलेंगे बहुत सारे माइक्रो कोर्सेज मेरे एंड और टीचर्स के भी, Apart from your long track batch. Long track मतलब जहां पे आपका प्रॉपर पीसीएम का पूरा सिलेबस चल रहा है। क्लासेस ऐसी दिखती हैं, मैंने पहले भी आपको शायद दिखाया होगा। आई होप आपको समझ आ रहा है कि प्लेटफॉर्म बहुत एनरिच्ड है, बहुत एनरिच्ड प्लेटफॉर्म है। ऐसा नहीं कि सिंपल एक ब्लैंक सी स्क्रीन होती है, नहीं, प्रॉपर सुंदर सी स्लाइड्स होती हैं, डिजाइन अच्छा होता है, टाइप्ड कंटेंट होता है, टीचर लिख के पढ़ाता भी है। देखो मैं जितना मर्जी बताऊं, point is do not delay. अब जो मर्जी फीचर की बात करो, चाहे पोल की बात है, चाहे डाउट लेने की बात है, डाउट्स बड़े अच्छे सिस्टम से ले, बच्चे टीचर अनम्यूट कर लेते हैं कि अनकैम भी कर सकते हैं। बाय द वे मैंने कई बार लड़कों को अनकैम किया हुआ, माशाअल्लाह ऐसे बैठे थे कि उनको खुद को ही शर्म आ गई। <laughs> सो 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 ऑफ कोर्स अब उसके बाद हुआ कि बच्चों ने अपना कैमरा शेयर करना बंद कर दिया, सर आप अनकैम कर देते हो हमारी बेइज्जती हो जाती है। <laughs> सो, ऐसे मतलब सब इतना इंगेजिंग रहता है क्लास की मैं क्या बताऊं, मतलब मस्त गप्पे बजती हैं, पढ़ाई भी होती है, गपशप भी होती है, मज़ा भी होता है, थोड़े चैट में भी हलचल मची रहती है थोड़ा बहुत बीच में, तो मतलब बहुत अच्छा फ्लो बना रहता है। एंड यहाँ पे टीचर दिख रहे होते हैं जो आपको पढ़ा रहे हैं, जैसे कि मैं दिख रहा हूँ, कई बार मैं डांटता हूँ, कई बार प्यार से पढ़ाता हूँ, कई बार खेलता भी हूँ, राइट। <laughs> डीजे गेमिंग मेरे तो अभी माइक्रो कोर्स लॉन्च होंगे, लॉन्ग ट्रैक बैच मेरा ऑलरेडी चल रहा है, अभी उसमें एकदम से एंट्री आपकी नहीं होगी। आप जब भी, सुनो मेरी बात, सब्सक्रिप्शन में आफ्टर एवरी 15 डेज एक नया बैच शुरू होता है। आप जब भी सब्सक्रिप्शन लोगे आपके पास ऑप्शन रहेगा, आप पिछले वाला बैच में जा सकते हो, या जो अभी लॉन्च हो रहा है उसमें जा सकते हो, या उसके अगले में जा सकते हो, राइट। या आप सब्जेक्ट वाइज भी एक आधा सब्जेक्ट चेंज कर सकते हो। बट जो बैच बहुत पहले शुरू हुआ था उसमें जाना आपके लिए एडवाइजेबल ही नहीं होता, क्योंकि वो बहुत आगे निकल चुका होता है। बट येस, अगर आप अपने रिस्क पे जाना चाहते हो तो यहाँ पे एक सैम होता है, स्टूडेंट एकेडमिक मेंटर या स्टूडेंट अकाउंट मैनेजर, आप उनसे बात करके अपने आप को शिफ्ट करवा सकते हो, ठीक है। तो कई बच्चे ऐसे हैं बहुत सारे जो ऑल दो उन्होंने लेट सब्सक्रिप्शन लिया but they entered into my batch at their own risk कि ठीक है सर अभी एक दो चैप्टर कवर हुए हैं, हम मैनेज कर लेंगे, क्योंकि अभी मैट्रिसेस डिटर्मिनेंट कवर हो गया है मेरे बैच में और रिलेशन फंक्शन शुरू हुआ है, ऑलमोस्ट सेम ही स्पीड चल रही है, राइट। तो वो बच्चे आ गए कि सर जो आपने पढ़ा दिया है वो हमने यूट्यूब पे पढ़ लिया था आपके साथ, तो अभी हम एंट्री मार रहे हैं। सो, इस तरह का प्रोसीजर रहता है। तो अगर आप भी उस रिस्क पे आ सकते हो तो आ जाओ, ठीक है, क्योंकि अभी मेरा वो अभी अगला बैच तो रिसेंट लॉन्च नहीं कर रहा मैं, अभी पहले का लॉन्च हुआ है, बट येस माइक्रो कोर्सेज में बहुत सारे लॉन्च करने वाला हूँ, तो वहाँ पे तो आप मुझे मिल ही सकते हो, ठीक है। So this is about batches. And of course ranks की बात करूँ तो टॉप रैंक्स है बेटा, ये तो जितने मर्जी मैं दिखा चुका हूँ, मतलब हद ही होगी अब तो दिखा दिखा के भी तुमको भी रट गए होंगे, मतलब क्योंकि ये ऐसा नंबर है जो भूलने के योग्य है ही नहीं। JEE Advanced में लास्ट ईयर सिलेक्शन 548 थे बेटा, तो भूलने वाला नंबर ही नहीं है। <laughs> सो के बी पी वाई की बात कर लो तो भी बहुत सारी सिलेक्शंस हैं। मतलब पॉइंट इज कि आप जो वेदांतु में आ रहे हो ना बेटा, वो एक मैच्योर सिस्टम है ऑनलाइन में। ऑनलाइन में एक बहुत मैच्योर प्रूवन सिस्टम है और ये प्रॉपर पूरी कोचिंग है jee की। ये आप मत सोचना कि यार मैं तो चलो थोड़ा बहुत टाइम पास थोड़ा सा ले लेते हैं, महीना देख लेते हैं, एक प्रॉपर कोचिंग है ये। यस चैतन्य, अभी बता रहा हूं, ठीक है, पूरी प्रॉपर कोचिंग है, पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी ली जाएगी टिल योर jee एडवांस। पूरी कोचिंग, स्कूल के एग्जाम, फिर jee main, फिर jee एडवांस, ये पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी ली जाएगी, एवरीथिंग, ठीक। तो this is about, uh, subscription. And, uh, इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि इसको आपने कैसे बाय करना है, कैसे इसमें एंटर करना है, कैसे इसमें आके पढ़ना है, मैं आपको टेस्ट के बारे में बता देता हूं। सीबीटी मोड के टेस्ट जो हो रहा है आपका, सुनो मेरी बात, <clears throat> दिस संडे आपका पहला सीबीटी मोड में टेस्ट दिया जा रहा है, जो मैंने आपको प्रॉमिस भी किया था, राइट। मैंने लास्ट सेशन में बताया था, फिर बता रहा हूं, सुन लो। नाइन्थ मई और टेस्ट टाइमिंग है 2:30 पीएम से लेके 4:30 PM. This is the test timing. 2 घंटे का टेस्ट होगा, क्योंकि फिजिक्स आपको पता है सूरी सर अभी छुट्टी पे है, थोड़ा फैमिली प्रॉब्लम के ऐसे, तो सिर्फ मैथ और केमिस्ट्री। सेकंड, इसका आपको ज्वाइन कैसे करना है टेस्ट, आपने बस वेदांतु पे अपना एक लॉगिन आईडी बनाना है, सिंपल साइन अप जो करते हैं, साइट, साइट ओपन की एक लॉगिन आईडी बना लो। उसके बाद एक लिंक आपसे शेयर किया जाएगा टेलीग्राम ग्रुप में, जो vedantu JEE का टेलीग्राम ग्रुप है। अगर आपने ज्वाइन कर लिया वेरी गुड, नहीं किया तो इसी सेशन के डिस्क्रिप्शन में वो टेलीग्राम का लिंक है, ज्वाइन कर लो Telegram group vedantu JEE, right. उसमें एक लिंक शेयर किया जाएगा, बस उस पर क्लिक करना है, टेस्ट शुरू हो जाएगा। 2:30 पे क्लिक करना है आपने, उसको लिंक हम शेयर करेंगे 2 ओ क्लॉक, ताकि आपको याद आ जाए कि अच्छा टेस्ट देना है, भूल ना जाओ। और 2:30 आपको उसको क्लिक करके शुरू करना है। एंड बता दूं 2:45 तक ही ज्वाइन कर पाओगे, अगर 3 बजे आओगे सोए उठ के कि चल टेस्ट देते हैं तो ज्वाइन नहीं कर पाओगे, ठीक है। 15 मिनट का टाइम दिया जाएगा आपको, ऑन टाइम ज्वाइन करना है, लेट नहीं करना है, ठीक। ताहा बेटा, इन दैट केस अभी मैं जो JEE Elite JEE Elite live 11th है ना, जिसकी क्लासेस शाम को 5 बजे होती हैं, उसमें सेट्स रिलेशन पढ़ा रहा हूं, आप वो देख लो। सेट्स हो चुका उसमें, रिलेशन उसमें चल रहा है, नहीं रिलेशन भी हो गया है, हाँ वो देख लो बेटा। 11th का रिलेशन मैंने पढ़ा दिया है इलीट लाइव 11th में, 5 पीएम का स्लॉट है, आप सर्च मार लो प्लेलिस्ट में, आपको दिख जाएगा, वहां से देख लो, ठीक है। एक छोटा सा रिलेशन है 11th में, बहुत छोटा सा, ठीक। धीरे धीरे प्यार को बढ़ाना है, यस, फिर हद से गुजर जाना है। सिलेबस मैंने बता दिया था, matrices determinant for maths and solutions and chemical kinetics for chemistry.
गॉड ब्लेस you Rudransh, खुश रहो बेटा। आपकी वीडियो रेंज का नाम क्या है बेटा? बस लिखो रेंज और स्पेस देके arvind kalia, आपको मिल जाएगा। Range of function one shot, ठीक है। पर आप रेंज स्पेस देके arvind kalia लिखो, सर्च मारो, आपको दिख जाएगा आराम से, ऊपर ही दिख जाएगा। और बताओ। यस बेटा, ये टेस्ट आपके लिए फ्री होगा, कोई पेड नहीं है। बस आपको लॉग, ऑफकोर्स आपको लॉगिन आईडी बनाना पड़ेगा, क्योंकि उसके बिना आप टेस्ट को एक्सेस नहीं कर पाओगे, क्योंकि प्लेटफॉर्म पे लेना ना आपको टेस्ट मैंने, तो प्लेटफॉर्म पे आने के लिए आपका पहले साइन अप करना होता है। मेरे ख्याल से आपने साइन अप तो किया ही होगा वेदांतु के ऐप पे या कहीं पे भी, क्योंकि फ्री एक्सेस होता सारा उसमें, राइट। तो that is how you have to join the test. Done, God bless you. तैयारी करके आना, मैं नंबर देखूंगा तुम्हारे कितने कितने नंबर लिए तुमने, ठीक है। आ, अगली क्लास बेटा अब अगले हफ्ते होगी, और अगले हफ्ते कब होगी यार, एक्चुअली मैं खुद भूल जाता हूँ, इतना कुछ चल रहा होता है, मैं खुद ही भूल जाता हूँ मेरी क्लासेस कब कब होनी है। जितना मुझे याद है आ, आपकी क्लास ट्यूसडे या वेंसडे आती है मेरी, ट्यूसडे आती है, ट्यूसडे ट्यूसडे आती है शायद बेटा। हर एक दिन जो है ना अगले दिन का शेड्यूल लग जाता है, और सैटरडे आज रात को या कल दिन में कम्युनिटी पे अगले हफ्ते का पूरा शेड्यूल आ जाएगा, ठीक है। तो आप वहां से देख लेना, ठीक है। कल संडे को कम्युनिटी पे, संडे नहीं तो at least Monday morning, at max Monday morning पूरे हफ्ते का शेड्यूल आ जाएगा। Yes Shivansh, very good, if you are able to do it then it is very good. Shrikar, lockdown तो पीछे भी लगा था, क्लासेस चली रही हैं, उसी चक्कर में ये बेटा जो अपना ये है क्या कहते हैं सिस्टम, पूरा स्टूडियो शिफ्ट भी करवाया है। बस ये कि बस प्रे करो कि टीचर्स की हेल्थ ठीक रहे। जैसे पीछे मेरा गला खराब हुआ तो मेरे को चार पाँच दिन छुट्टी लेनी पड़ी, सूरी सर की फैमिली में प्रॉब्लम चल रही है, वो अटके हुए हैं, तो हमारी हेल्थ ठीक रहे बस। अगर हमारी हेल्थ ठीक है बेटा तुम्हारी क्लासेस नहीं रुकेंगी। अगर तुम्हारी क्लासेस चार या पाँच दिन के लिए कोई बीच में कोई टीचर का ऑफ आता है तो समझ लेना कि टीचर की हेल्थ खराब हो गई है, राइट। जैसे मेरा गला अभी भी पूरा ठीक नहीं हुआ है और मेरे को डॉक्टर ने कहा हुआ है कंप्लीट रेस्ट लो, seven to ten days complete mute mode. अब कंप्लीट म्यूट कैसे हो जाए <laughs> कैसे, तो I am trying my best और क्लासेस होती रहेंगी, बस ये कि हेल्थ ठीक रहे बस, ठीक है। शिशिर नहीं पढ़ा तो पढ़ लो बेटा, सेशंस हो चुके हैं, अगर अभी तक नहीं पढ़ा है तो पढ़ लो, क्या टेंशन है, देखो ना। और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो आप बेटा। देखो यहाँ पे ये vedantu JEE, यहाँ पे आपको सब मिल जाएगा। देखो बेटा यहाँ पे, या आप प्लेलिस्ट में चल जाओ, प्लेलिस्ट में बिगिनिंग में ही आपको प्लेलिस्ट मिल जाएंगी बेटा। आ, ये रही, ये है केमिस्ट्री का प्लेलिस्ट ट्वेल्थ का जो इलीट लाइव चल रहा है। फिर फिजिक्स का आ जाएगा, उसके बाद फिर मैथ्स का आ जाएगा, कहीं ना कहीं मैथ्स का ये रहा। तो सबसे ऊपर जो प्लेलिस्ट है ना बेटा वही इलीट लाइव की ही है। तो अगर आपका कुछ मिस हो गया यहां से कवर कर लो, ठीक है।
Okay, that's it. Okay चलो ओके बेटा, गॉड ब्लेस यू, खुश रहो, सीखो, मजे करो, दूसरों की हेल्प जरूर करो। आजकल के टाइम में खुद भी खुश रहो ताकि आसपास के लोग भी खुश रहें, ठीक है। गॉड ब्लेस यू बेटा, ग्रेट ग्रेट, खुश रहो बेटा, श्रीकर खुश रहो बेटा। Yes Siddiqui, yes you are right. चलो ओके बेटा, good bye, take care and see you all in the subscription also. अगर आप लोगे तो माइक्रो कोर्स में जरूर आना और मुझे बता देना कि सर मैं यूट्यूब से आया हूँ, क्योंकि जब यहाँ के बच्चे वहाँ मिलते हैं तो एक अलग ही लेवल की खुशी होती है, क्योंकि डिटेल में बातें हो पाती हैं, अनम्यूट करके गप्पे शप्पे मार लेते हैं, राइट। सो मुझे मिलना ज़रूर अगर सब्सक्रिप्शन पे आओगे। अच्छा मैंने बता दिया था ना बेटा, सब्सक्रिप्शन लेते कैसे, पता ही हुआ तुमको। कोई भी सेशन दबा दो बेटा, कोई भी सेशन दबा दो, जैसे अभी ये चल रहा है इसी को क्लिक कर दो, इसी में आपको यहाँ पे ना लिंक मिल जाएगा प्रो का, बस इसको क्लिक करना है, आपको उस पेज पे ले जाएगा जहां से आपने सब्सक्रिप्शन बाय करनी होती है। कूपन कोड पहले ही लग जाता है आजकल, बस आप ये चूज कर लो कि कौन सा सब्सक्रिप्शन लेना है, लाइट लेना है, क्लासिक लेना है, प्लस फीचर्स का फर्क होता है, बैच सेम होता है, बस फीचर्स का फर्क होता है। ये जो फीस लिखी गई है ये टिल आपकी JEE Advanced की फीस है, एंड तक की फीस है, आपको दोबारा फीस नहीं देनी। आप चाहो तो कंप्लीट कोर्स बाय कर लो, चाहे वन मंथ ट्राई करो। आई नॉर्मली से कंप्लीट कोर्स करो क्योंकि सोचो मत, लग जाओ तैयारी पे बस। उसके बाद आप ईएमआई दे सकते हो, अगर आपको लगता है कि पूरा फीस देना थोड़ा डिफिकल्ट है एकदम पेरेंट्स के लिए, आप ईएमआई दे सकते हो। और अगर बहुत पढ़ने का मन है और आप पढ़ने में ग्रेस्पिंग अच्छी है, आप मेहनत करते हैं और फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, तो you can contact me through comments also. I normally try to help the students जो पढ़ना चाहते हैं, पढ़ने में अच्छे हैं पर पढ़ पा नहीं रहे, ठीक है। So I try my best always कि मैं उनको कुछ ना कुछ करके एडमिशन्स दिलवाऊँ, राइट। तो कभी हम खुद पैसे खर्च देते हैं जितना हम टीचर्स मिलके कर पाते हैं, कई बार vedantu से हेल्प मांगते हैं कि डिजर्विंग लग रहा है प्लीज़ इसको आप एडमिशन दो। तो बट क्राइटेरियाज हैं, जेन्युइन प्रॉब्लम है, पढ़ने में अच्छे हो, पढ़ना चाहते हो, ठीक है। तो मैं ना कि पढ़ो यार, जितना पढ़ोगे उतना अच्छा है, ज़िंदगी में आगे जाओगे, और एक आगे जाएगा तो उसको देख के अगले सौ अपने आप आगे जाएंगे। चलो okay, bye bye. Yes Anand Pandey, yes hundred percent वो प्लान है बेटा। ओके बाय बाय, टेक करो, खुश रहो, God bless you Atharv, that's the best thing you can do today actually. Okay Rish.